कैसे हैं आप लोग? सबसे पहले जो है ये ये कोई रेगुलर क्लासेज नहीं चल रही है। आप लोग अब आप प्रीलिम्स देने वाले हैं। जब कोई पीटी का फॉर्म फिल करने जाता है तो उसे अपना हंड्रेड परसेंट देना होता है। आपको प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन दिया गया, यह मानकर मैंने नहीं दिया था कि आप उस क्वेश्चन पेपर को रखकर और एज यूजुअल जैसे क्लासेज होती हैं वैसे ही आप बैठे रहेंगे, इंतज़ार करेंगे। अगर प्रीलिम्स में क्वालिफाई करना है, सिलेक्शन लेना है, तो अब आप वह समय आ गया है जहां आपको अपना हंड्रेड परसेंट देना होगा। अगर आप अपना हंड्रेड परसेंट देंगे तभी तो हम अपना दो सौ परसेंट देंगे। तो ये पहली बात है कि जितने लोग हैं, जैसे क्वेश्चन पेपर जो फेस टू फेस यहाँ जिनको भी क्वेश्चन मिल गया, जो कहीं कोई ऑनलाइन में बैठे हैं लाइव कर रहे हैं, उनको तो मान लिए नहीं भी मिला हो, उनके पास पहुंच गया हो, हमें नहीं पता है। लेकिन सामने मैं देख रहा हूं अगर आप क्वेश्चन, सबसे पहले ये आपको करेक्शन करना होगा। करेक्शन क्या करना होगा, जैसे क्वेश्चन पेपर आया तो आप आए ही हैं इसीलिए कि आप आए किस लिए हैं कि आने वाले एग्जामिनेशन में आप कैसे अपना अपने परफॉर्मेंस को बेहतर कर सकें। तो उसकी पहली परिभाषा क्या है कि जो आप जो आपके सामने प्रश्न आ गए वो देखते ही आप उसको मार्क करना स्टार्ट कर दीजिए। चलिए कोई बात नहीं है, मैं इतना ही कहूँगा कि आप में से जिन लोगों ने मेरी क्लासेज की होगी, मैं फर्स्ट डे से लास्ट क्लास तक ही बोलते आता हूँ, लोग सुनते सुनते मेरे ख्याल से धैर्य खो जाते होंगे, इरिटेट हो जाते होंगे कि अरे फंडामेंटल्स को क्लियर कीजिए, सिस्टमेटिक वे में आगे बढ़िए, कंपैरेटिव स्टडी कीजिए, इंटीग्रेटेड स्टडी कीजिए, अप्लाइड स्टडी कीजिए, डेराइव करना सीखिए। ये मैं बोलते आ रहा हूँ बार बार, मैं कितनी बार बोलूँगा। हो सकता है जो लोग पहली बार मेरे से फेस टू फेस हो रहे होंगे, मुझे सुन रहे होंगे, उनके लिए लगता होगा ये क्या बोल रहे हैं। जो मेरी क्लासेज कर रहे होंगे उनको मैं बोलते बोलते शायद मैं थक जाता हूँ, आप सुनते सुनते थक जाते हैं। और अभी भी अगर समझ में नहीं आया है तो इसको करेक्शन करना होगा, बहुत समय है अभी, अभी से भी आप अपने आप को करेक्ट कर लेंगे तो प्रीलिम्स क्वालिफाई करना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। उसमें पहला करेक्शन है, पहला करेक्शन लिखा हुआ था ना ऐसे प्रीलिम Guidance Program के ऊपर, कनेक्ट विथ फैकल्टी। तो कनेक्ट होना पड़ता है ना। अगर प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन आपको दिया गया तो इसलिए दिया गया था, मैं तो ये मान के चल रहा था कि आप बोलेंगे ये क्यों दिया जा रहा है, तो मैं सॉल्व कर चुका हूँ। तो मुझे लगा कि आपको जो क्वेश्चन दिया जाएगा तो उसमें आपका हंड्रेड परसेंट स्कोर रहेगा।
जो प्रश्न आप सॉल्व कर चुके हैं उसमें आपका हंड्रेड परसेंट स्कोर रहेगा। ठीक है, तो पहली बात तो ये ध्यान रखना है कि प्रीलिम्स में सिलेक्शन लेने के लिए कोई रॉकेट साइंस नहीं है कि एकदम जैसे लोग बोलते हैं मैं वाली किताबें पढ़ लिया, मैं वो वाली किताबें पढ़ ली, मैंने वो कर लिया, मैंने वो कर लिया। और ज़्यादातर लोग जो लोग मिलते हैं वो कहते हैं उन प्रश्नों पर ज़्यादा अपनी समस्याओं को लेकर आते हैं जो प्रश्न शायद हो सकता है हम जैसे लोगों को भी दिया जाए तो एक बार सोचना पड़ेगा कि यूपीएससी ने कहाँ से पूछ ली, यूपीएससी के द्वारा प्रश्न पूछा कहाँ गया से गया है, दिमाग मुझे भी लगाना पड़े। तो मैं ये भी बार बार बोलते आता हूँ, फिर से रिपीट कर दे रहा हूँ कि उन प्रश्नों को आपको गलत नहीं करना है जिनका जवाब अधिकांश प्रीलिम्स की तैयारी करने वाले डिजर्विंग लोग जो सिंसियर होते हैं वो जानते हैं। और उन प्रश्नों को सही करने के लिए सर नहीं खपाना है, सर नहीं फोड़ना है, जिन जो प्रश्न पूछे ही जाते हैं कि वो आपसे ना बने, वो प्रश्न पूछे ही जाते हैं जो आपसे ना बने। सारा खेल किस पे है कि आप कितना फंडामेंटली करेक्ट है, कितना आप सिस्टमैटिक वे में आगे बढ़ रहे हैं, कितना आप चीज़ों को डिराइव कर रहे हैं, कितना आप चीज़ों को कंपेयर कर रहे हैं, सब टिका हुआ किस पे, फंडामेंटल्स पे। तो ये बार फिर से मैं याद दिला दूं कि अब चूंकि प्रीलिम्स की रेस में आप शामिल होंगे तो उसमें ये इंपॉर्टेंट है कि कम से कम हमें ये देखना होगा ना कि जो प्रश्न आप सॉल्व कर सकते हैं वो आपसे गलत तो नहीं हो रहे हैं। उसके बाद हमारी आवश्यकता होगी ना कि वो ऐसे वो कौन से प्रश्न है जो आप सॉल्व नहीं कर पा रहे हैं, उस पर हमें काम कराना होगा आपसे। ठीक है, तीसरी बात मैं बार बार बोलते रहता हूँ कि आपको रटना मना है, रुकना मना है और डरना मना है। ये नहीं कि प्रीलिम्स आ गया तो रात की नींद उड़ जा रही है और यहाँ बैठे हुए तो आराम से क्वेश्चन पेपर लेकर बैठे हुए ऐसे। ठीक है, सिर्फ क्या होना होगा, अटेंटिव होना होगा। सोचिए, इमेजिन कीजिए, आपने कभी सोचा या नहीं सोचा है, ये देखिए कि 120 मिनट है और 100 क्वेश्चंस हैं, तो एक हंड्रेड ट्वेंटी मिनट्स अगर अब यहाँ से आप अटेंटिव नहीं रहते हैं और ध्यान से मेरी बातों को नहीं सुनते हैं, समझते हैं, तो एग्जामिनेशन हॉल में तो आपको खुद अटेंटिव रहना है, या तो मैं कराऊंगा, हम जैसे लोग कराएंगे। तो यहाँ हंड्रेड ट्वेंटी मिनट्स जो है, हंड्रेड ट्वेंटी मिनट्स के लिए आपको डिसिप्लिन्ड ही नहीं रहना, अटेंटिव भी रहना है। ठीक है भाई, अभी मैं नीचे से होकर आ रहा हूँ, नीचे वाले क्लासरूम से होकर आ रहा हूँ, तो सब लोग, बल्कि आपसे बेहतर वहाँ कुछ लोग सॉल्व भी कर रहे थे। सबसे मज़ेदार बात यह है कि पहला ही प्रश्न जो है सबका गलत दिखाई दिया, जिसका मैं या तो कोई सॉल्व ही नहीं कर रहा था।
तो देखिए सारा गेम इसका है। 120 मिनट्स में आप 100 क्वेश्चंस को, यानी 120 मिनट्स आपको कंसंट्रेट रहना है। जब हम क्लासेज लेते हैं तो उसमें हमें क्या करना पड़ता है कि आपके लिए क्लास बोझिल ना हो, तो हमें थोड़ा सा इधर उधर की बातें करनी होती है, हमें उदाहरण देने होते हैं, मोटिवेट करना होता है। सिविल यूपीएससी के प्रीलिम्स एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पेपर ही आपका मोटिवेशन है, और 120 मिनट्स में आपको सीधा है, डरना मना है, और 120 मिनट्स में आपको रुकना मना है, आगे बढ़ते रहना है। इसी की तैयारी है, क्योंकि जो सब्जेक्ट्स हैं नेचर ऑफ सब्जेक्ट्स के अकॉर्डिंग चलिए, क्योंकि ध्यान दीजिए कि बहुत कुछ रॉकेट साइंस नहीं आपके सामने। मैं आपके सामने जो है प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन, प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन इसलिए मैंने दिया कि मैं आपके साथ, आपके साथ आपके सामने उस क्वेश्चन को देखूंगा और ये स-, आपके साथ ये समझने का कोशिश करूंगा कि आखिर ऐसा क्या है कि पीटी के लेवल पर कोई बहुत अलग से रिसर्च करने की आवश्यकता है, ठीक है ना। क्या सही में, सही में रटना होगा, क्या सही में रटने की आवश्यकता है, ठीक है। तो जैसा कि हमेशा मैं बोलते आया हूँ, फिर से आपको ये कह दूँ कि इस एग्जामिनेशन, इस एग्जामिनेशन में तीन बातों को ध्यान में रखना है। एक सिलेबस है और दूसरा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो है उनमें पीटी ही नहीं बल्कि मेंस के भी क्वेश्चंस को देखकर आपको टॉपिक पहचानना है कि आखिरकार यूपीएससी के द्वारा सिलेबस में कहाँ से प्रश्न किए जा रहे हैं। इससे बेहतर जो है आपके पास कोई और तरीका नहीं है जिससे आप ये समझ पाएंगे कि आप सही डायरेक्शन में बढ़ रहे हैं या नहीं बढ़ रहे हैं। दूसरे नंबर पे जो जिसे जिसका लोग हवा बनाया रहता है, करंट इवेंट्स, करंट इवेंट्स कि करंट इवेंट्स नहीं पढ़ पा रहे हैं, करंट इवेंट्स की तैयारी नहीं हो पा रही है, मैगजीन नहीं पढ़ पा रहे हैं, करंट इवेंट्स कैसे तैयार किया जाए। करंट इवेंट्स से, इस करंट इवेंट से भी हमें सिलेबस को देखना है कि करंट इवेंट्स में जो न्यूज आ रहे हैं वो सिलेबस से कहाँ से जुड़े हुए हैं। तो यूपीएससी जो प्रश्न करती है वो सिलेबस से करती है। तो कई बार और सिलेबस में ध्यान रखना है कि जीएस का सिलेबस है, आपको जीएस का पेपर देना है। आप मान लीजिए इनमें किसी का ज्योग्राफी सब्जेक्ट हो, बहुत स्ट्रांग हो और वो ज्योग्राफी के किसी खास सेक्शन में बहुत अच्छा स्कोर कर लिए, इसका मतलब ऐसा तो नहीं है ना कि उनका पीटी में हो जाएगा। उनको ज्योग्राफी का पेपर नहीं देना ना, उन्हें अलग अलग ऐसा भी हो सकता है कि कोई ऐसे भी होंगे जिनका ज्योग्राफी बहुत वीक है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि उनका उनके पीटी की तैयारी ठीक नहीं चल रही है, हो सकता है उनका बाकी सब्जेक्ट स्ट्रांग हो, क्योंकि ये ध्यान रखना है कि आपको पेपर जीएस का सॉल्व करना है। और अगर हम आप आज जो डिस्कशन का टॉपिक है उसमें ध्यान रखिएगा कि जीएस में जो नेचुरल साइंस है उसका जो है आपके नेचुरल ज्योग्राफी, प्राकृतिक भूगोल से रिलेशन है। नेचुरल ज्योग्राफी जो है उसका नेचुरल इन्वायरमेंट से लिंक है। आपको लगता होगा कि पहले जो है साइंस का क्यों टारगेट दिया गया, पहले आपको PGP के तहत जो है साइंस सर आए, रितेश सर आपको साइंस के बारे में एक इनिशिएट कर दिया उन्होंने। उन्होंने क्या कर दिया, सिर्फ इनिशिएट कर दिया कि अब आप यहाँ से आप साइंस की तैयारी शुरू कर दीजिए। और अब यहाँ उसके बाद नेचुरल ज्योग्राफी, Physical Geography क्यों दिया गया, इसलिए दिया गया फिजिकल बीच में पॉलिटी है, क्योंकि उसके पहले इनिशिएट किया गया था आपको आर्ट एंड कल्चर हिस्ट्री से, तो बीच में पॉलिटी से इनिशिएट किया गया, आप पॉलिटी को तैयार करना शुरू किए। जब तक आप पॉलिटी की तैयारी शुरू करेंगे तो फिर बीच में नेक्स्ट जो आपका संडे है उसमें इन्वायरमेंट है। तो जब ये natural science, natural geography, natural environment, ये तीनों का जब लिंक बनेगा, तीनों को इनिशिएट कर देंगे, तो जीएस में जो ये सेक्शन है, जीएस के लेवल, जीएस के अप्रोच से आप तैयारी शुरू करेंगे। कई लोग आकर मिलते हैं कि सर एक वीक का टारगेट दिया जाए तो उसमें तैयारी पूरी नहीं हो पाती। एक वीक का टारगेट आपको दिया गया है प्रिपरेशन कंप्लीट करने के लिए नहीं, एक वीक का टारगेट दिया जाता है कि एक वीक का समय है, आपने अब तक जो पढ़ा है उसे एक बार रिवाइज करके आ जाइए। एक वीक का समय, एक वीक के ड्यूरेशन में ये पॉसिबल नहीं है कि कोई जो है तैयारी शुरू करके उसे ख़त्म कर दे। अब जो मेरे ख्याल से आपके पास शेड्यूल है, कई बार देखिए आप भी सीख सकते हैं कि जो हम शेड्यूल बनाते हैं उस उस शेड्यूल में क्या हो सकता है, थोड़ा सा लेट हो सकता है, क्योंकि हम लोग मशीन तो है नहीं, किसी की तबीयत खराब हो सकती है, आपकी भी खराब हो सकती है, तो आप आप भी जो प्लान कर रहे हैं हो सकता है आगे पीछे हो सकता है, लेकिन उसी डायरेक्शन में आगे बढ़ना है। तो नेक्स्ट संडे भी हमारा हमारे डिस्कशन में आप मिलेंगे। तो आज की जो प्लानिंग है उसमें मैं बता दूं कि पहले मैं प्रीवियस ईयर का क्वेश्चंस आपके सामने रखूंगा। मज़ा तो तब आता ना कि आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व किए होते, और सॉल्व करने के बाद आप कंपेयर करते कि जैसे मैं आपको सॉल्व करा रहा हूँ, क्या वैसे ही आपने सॉल्व किया था कि नहीं। अब वो तो आप समझ पाएंगे ना, ये तो आपको तुलना करना है। उसके बाद जब आपको बीच में फिर उसके बाद जो आपको क्वेश्चंस मिलेंगे सॉल्व करने के लिए, जो क्वेश्चंस आपको सॉल्व करने के लिए मिलेंगे वो आपको यहीं सामने मिलेंगे, फिर आप उसको सॉल्व करना है। सॉल्व करने के बाद आप जब सॉल्व कर देंगे तो अब ध्यान दीजिएगा कि यह तो पहला जो पार्ट है ये यहाँ से यहाँ कंटिन्यूड जो रहेगा, यहाँ पर ले जाकर जो है मैं आपको जहाँ एंड करूँगा वहाँ से मैं फिर आपको प्लान दूंगा कि आगे क्या करना है, ठीक है। क्योंकि यहाँ नेचुरल इन्वायरमेंट के अंतर्गत जो टॉपिक्स पढ़ने सिलेबस की वो आपको मिल गया, मिला होगा ना। तो अब उसमें आप ये देख लीजिए कि उनमें से वह कौन कौन सा सेक्शन है जो आप पढ़ चुके हैं, उसको टिक मारिएगा, और उतने जिसकी आप पहले से पढ़ाई कर चुके हैं उनको ही नेक्स्ट वीक में रिवाइज कीजिए, अगले सप्ताह तक रिवाइज कीजिए। जो नहीं पढ़े हुए उसको भी भूल जाइए, ठीक है। और आपको समझ में नहीं आता है तो आपके लिए एक ऑप्शन है कनेक्ट विद फैकल्टी के अंतर्गत आप पर्सनली आकर मिल सकते हैं। आप पर्सनली आकर मिल सकते हैं कि ये जो शेड्यूल दिया गया है इस शेड्यूल के अकॉर्डिंग, लेकिन अभी आपको किसके लिए मिलना होगा, आज के डिस्कशन के बाद आप इसके लिए मिल सकते हैं जो मैं डिस्कस कर दूंगा। अब देखिए, तो ये ध्यान रखिएगा, यही इन तीनों में संतुलन बनाना है। तैयार आपको सिलेबस ही करना है, लेकिन प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन के माध्यम से रिवाइज करना है, इसके थ्रू रिवाइज करना है। अब उसके बाद जो आपके पास सेक्शन है जिसको आप ज्योग्राफी कहते हैं, ये भी मैं बार बार बोलते रहता हूँ कि जब आप किसी भी विषय का अध्ययन क्षेत्र के संदर्भ में कर रहे हैं, अगर उसके लिए आपने मैप को क्या कर लिया, अध्ययन का आधार बना लिया, चाहे वो प्राकृतिक विशेषताएं हो, चाहे वो आर्थिक हो या सामाजिक हो, सोशल हो, ठीक है, या इन सब पर आधारित राजनीतिक हो, पॉलिटिकल हो, तो उसे कहते हैं प्राकृतिक भूगोल, आर्थिक भूगोल, सामाजिक भूगोल, राजनीतिक भूगोल। तो आपका जो एक क्या होगा, जो भूगोल ज्योग्राफी जो है पढ़कर नहीं समझा जाता है, देखकर समझा जाता है। अगर भूगोल भूगोल की बात करें तो भूगोल को अब आप बोलेंगे मैंने ये किताबें पढ़ ली, मैंने वो किताबें पढ़ ली, नहीं, आपने कितना मैप पढ़ लिया, आपने कितने बार एटलस में जितने मैप्स दिए गए हैं उनको पढ़ा कि नहीं पढ़ा, ठीक है, ये पार्ट है। उसमें अभी हम लोग इस सेक्शन पे आज हैं जो हमने बताया, इसमें तीन बातें हैं ना, प्राकृतिक विज्ञान, प्राकृतिक भूगोल और प्राकृतिक पर्यावरण। तो कई ऐसे साइंस के क्वेश्चंस होंगे जो आपसे केवल साइंस पढ़ने से नहीं बनेंगे, क्योंकि उसका हो सकता है कुछ ऑप्शन प्राकृतिक भूगोल में हो, प्राकृतिक विज्ञान में हो, शायद क्या कहते हैं प्राकृतिक पर्यावरण में हो। कई ऐसे physical Geography के क्वेश्चन होंगे जो आपसे नहीं बनेंगे, क्योंकि हो सकता है उसका कुछ एक्सप्लेनेशन साइंस में हो, कुछ एक्सप्लेनेशन इन्वायरमेंट में हो, क्योंकि आप जीएस का पेपर दे रहे हैं, रोज ये बात ध्यान रखिएगा। तो लास्ट मोमेंट तक, अप्रैल तक का शेड्यूल दिया गया है ना, तो आप सोचेंगे कि अप्रैल में तो एक वीक आगे बढ़ जाएगा, हम इसे पहले कर देंगे ना। अप्रैल में अगर संडे को है तो सैटरडे को, एक संडे की बजाय सैटरडे को मिल लेंगे, और वहां तक आपके पास स्कोप है कि आप सिलेक्शन नहीं ले रहे, नहीं ले रहे, ऐसा लगेगा एक ही बार आपको लगेगा अब तो मेरा सिलेक्शन हो जाएगा। तो ये स्ट्रैटेजी पे चलिएगा। तो यहाँ पर ये इम्पॉर्टेंट है। जब हम लोग प्राकृतिक भूगोल की बात करते हैं, जब नेचुरल ज्योग्राफी की बात करते हैं, तो क्षेत्र के संदर्भ में हमें सिर्फ इसका अध्ययन करना है। अगर स्थल मंडल का, वायुमंडल का और जल मंडल का, ये तीन तीन चैप्टर है, इसका अध्ययन करना है क्षेत्र के संदर्भ में, तो ये भौतिक भूगोल है। तो आज जो डिस्कशन है वो physical Geography पर आधारित है, ठीक है। अगर इसमें आप यदि इस स्थल मंडल, जलमंडल, वायुमंडल के साथ इसमें अगर आप जैविक समुदाय को शामिल कर लेंगे, अगर इसमें जैविक समुदाय को शामिल कर लेंगे तब ये प्राकृतिक भूगोल हो जाएगा, जिसको लोग पर्यावरणीय भूगोल भी कहते हैं, ठीक है। तो देखिए समझिएगा, रटना मना है, बल्कि यह जो क्षेत्र है इसी क्षेत्र को बार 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 यूज में लाना है, बार बार, इतनी बार वो आगे अलग अपने बार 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 यूज में आएगा कि वो अपने आप कॉन्सेप्ट बनता चला जाएगा। और यूपीएससी के क्वेश्चन भी देख लेते हैं, ठीक है ना। तो प्रीलिम्स को लेकर तनाव दबाव होता होगा। नंबर वन ये कि एक तरफ से पढ़ते जा रहे हैं और सब कुछ, तो ये है ही नहीं समस्या।
ये समस्या नहीं है। इसलिए अगर अभी मैं ये सोचने लगूं कि जो मैं आपसे क्वेश्चन डिस्कस करने जाऊंगा वो पता नहीं मुझे याद आएगा नहीं आएगा, उसका उत्तर तो हो सकता है मैं भूल जाऊं। मैक्सिमम क्या होगा? मैक्सिमम ये होगा कि मैं किसी क्वेश्चन को डिस्कस करूंगा, उसका उत्तर मुझे याद नहीं आएगा, तो नहीं आएगा तो नहीं आएगा। बोलता हूँ ना, कोई ऐसा तो नहीं कि ए के फोर्टी सेवन निकाल कर शूट कर दीजिएगा। तो इसमें डरना क्या है? डरना नहीं है ना, एक अपना हंड्रेड परसेंट देना है आपको, और डेली आपको हर मोमेंट हंड्रेड परसेंट देना होगा। जिस समय आप अभी आपके सामने क्वेश्चन पेपर मिला तो उस पर हंड्रेड परसेंट दीजिए, जैसे अभी हमने बोला। तो ध्यान से आपको सुनना, इसको ध्यान में रखना है कि यही आपके सामने है। अब जब अभी हम लोग इस पे बात कर रहे हैं तो इसके बारे में नहीं सोचना है, इन्वायरमेंट के बारे में नहीं सोचना है, हिस्ट्री के बारे में नहीं सोचना है, जो सामने प्रश्न आएगा उसके बारे में सोचना है, ठीक है ना। और जब हम क्वेश्चन, क्वेश्चन जब आप प्रैक्टिस करते हैं, जब आप क्वेश्चन प्रैक्टिस करते हैं तो क्वेश्चन को प्रैक्टिस करते समय दो स्टेप होता है। जैसे पहली बार क्वेश्चन आपके सामने आ रहा है तो क्वेश्चन को सॉल्व कीजिए। फर्स्ट टाइम किसी क्वेश्चन को देख रहे हैं तो उसे सॉल्व कीजिए। आपको क्वेश्चन सॉल्व करने आना चाहिए। तो जो आप टेस्ट ले रहे हैं, जो आपका ये पच्चीस अभी जो क्वेश्चन मिला प्रीवियस ईयर का, वो क्वेश्चन मेरे आने तक अगर आप सॉल्व करते हैं तो दो तरह की बातें होती। वैसे लोग जो इस क्वेश्चन को पहले से सॉल्व किए हों, लेकिन जिस फॉर्मेट में उन्होंने सॉल्व किया होगा उससे अलग करके आपको दे दिया गया, और अगर आप नहीं सॉल्व कर पा रहे हैं तो ये सोचने वाली बात होगी ना कि फिर आपने क्या किया। तो क्वेश्चन सॉल्व करना है। दूसरे नंबर पे क्वेश्चन को सॉल्व करने के बाद सेम क्वेश्चंस को, जब सेम क्वेश्चंस को आप ले रहे हैं तो उस क्वेश्चन को आप प्रैक्टिस में की जगह सेम क्वेश्चंस को लेकर आप क्या कर सकते हैं, रिवीजन कर सकते हैं, और रिवीजन करने के साथ आप अपना इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं। तो आज जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है, फर्स्ट पार्ट है, उसमें क्वेश्चंस को सामने रखकर मैं दोनों काम करा दूंगा कि सॉल्व कैसे करना है, और फिर उसके बताऊंगा देखिए इसी क्वेश्चन की सहायता से आप कैसे रिवाइज करेंगे और अपने को इम्प्रूव कर पाएंगे। लेकिन रिवीजन कौन करेगा? जब वो क्वेश्चन सॉल्व करेगा तो बार बार मैं हमेशा क्लास में बोलता रहता हूँ कि क्वेश्चन के आगे ये आना चाहिए कि इनमें से कौन सा क्वेश्चन जो सॉल्व कर रहे हैं उस टॉपिक को आपने पढ़ा है कि नहीं। टॉपिक पढ़े ही नहीं होंगे तो पहले प्रिपरेशन करेंगे ना।
तो ये देखना होगा कि आपको प्रिपरेशन करना है, प्रिपरेशन करना है कि रिवीजन करना है क्वेश्चन के माध्यम से। ये तो डिपेंड करता है ना जो आपके सामने क्वेश्चन आएगा। अभी हमें भी नहीं पता है कि मेरे सामने अभी, क्योंकि स्लाइड में जो ऐसा सीक्वेंस बना हुआ वैसे ही क्वेश्चन आएगा, तो मैं भी वैसे ही आपके सामने सॉल्व करूंगा, वैसे ही स्ट्राइक करेगा। बात समझ में आ रही है ना? तो दो तरह से आपको अपने आप को डेवलप करना है, अभी से लेकर एटलीस्ट प्रीलिम्स देने के पहले तक। जब आपके सामने क्वेश्चंस आ रहे हैं पहली बार, तो उसे सॉल्व करने का कोशिश कीजिए। नहीं बन रहे हैं, कोई तनाव दबाव की बात नहीं है, आपका किस्मत साथ दे रहा है कि एग्जामिनेशन हॉल में यह सिचुएशन आपको फेस नहीं करना पड़ रहा है। आप पहले ही आपको पता चल गया कि इस प्रकार के प्रश्न हमारे से नहीं बन रहे हैं, तो हम अच्छे से उस टॉपिक को फिर से रिवाइज करें और इम्प्रूव करें। ठीक है, अब देखिए इसी को ज़्यादा समय आपका इधर उधर गवाए बिना क्वेश्चंस पे आ जाते हैं। आज, आज जब डिस्कशन हो जाएगा तो इसके बाद नेक्स्ट डिस्कशन के पहले तक खाली समय मिले तो सिर्फ आप मेंस में जो क्वेश्चंस आए होंगे physical Geography के, उनको इस प्रीलिम्स के क्वेश्चन से कंपेयर कीजिएगा। 2022 का क्वेश्चन इसमें हमने शामिल इसलिए नहीं किया इसके पहले वाले पीटी, क्योंकि ऑलरेडी यूट्यूब में वो मैंने डिस्कस किया है, तो उसे दोबारा डिस्कस करने का कोई मतलब नहीं है। ये जो क्वेश्चंस आपके सामने रख रहे हैं, हो सकता है कि हमने प्रैक्टिस एक्स्ट्रा क्लासेज में जब हमने क्लास वालों को डिस्कस किया हो तो हो सकता है डिस्कस भी किया हो, नहीं किया होगा, हमें पता नहीं है। ठीक है ना। तो अब देखिएगा तो आपको ज़्यादा बेहतर पता होगा, अगर डिस्कस किया होगा तो पहला प्रश्न है यहाँ पर कि ज्वालामुखीय उद्गार नहीं होते हैं, तो जैसे जिसको इसका जवाब पता होगा वो आंख बंद करेगा, बोलेगा बाल्टिक सागर। इसके लिए दो ही ऑप्शन है, एक ऑप्शन है या तो आप जानते या नहीं जानते, जानते हैं तो बाल्टिक सागर होगा, लेकिन इसमें बहुत ऐसे लोग होंगे जो अगर इस प्रश्न का जवाब नहीं जानने को, तो जिसके किसी ने कैस्पियन सागर किया, किसी ने टिक, किसी ने कैरेबियन सागर टिक किया। अब इस क्वेश्चन को देखकर आपको लगेगा कि यह क्वेश्चन फैक्चुअल क्वेश्चन है, फैक्चुअल नहीं है। यह क्वेश्चन जो है, जो और जितने भी अभी मैं आपके सामने क्वेश्चन रख रहा हूं, तो शायद आपको PGP में जितने लोग शामिल हो रहे हैं या जो लोग इसमें जुड़े हुए हैं, उनको ये कमिटमेंट किया है कि हम लोगों ने जो क्वेश्चन आंसर डिस्कशन किया था कोविड के दौरान या जो भी था, वो सभी आपको उपलब्ध होगा।
तो अभी शायद वो इकोनॉमी का उपलब्ध हुआ होगा या जो भी जैसा भी उपलब्ध हुआ है, तो ये जो है आप इसके बाद इन्वायरमेंट करने के बाद जो नेक्स्ट संडे होगा उसके बाद ही आपको उपलब्ध होगा, तो उसमें भी आपको एक बार सुनने का देखने का मौका मिलेगा, ठीक है ना। अब देखिए यहाँ पर जैसे आप देखें तो आपको लगा इस प्रकार के फैक्चुअल क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करेंगे, तो ध्यान दीजिए इस मैप पर केवल आपको कमांड करना है। ये पहला टॉपिक है। यहाँ से क्वेश्चंस आते ही आते हैं, तो जिसने भी प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी पढ़ा होगा तो टेक्टोनिक प्लेट्स जो है उसमें जहाँ जहाँ पर डाइवर्जेंट प्लेट बाउंड्री है और जहाँ कन्वर्जेंट प्लेट बाउंड्री है वहाँ पर ज्वालामुखी प्रक्रिया होती है, और जहाँ पैरेलल प्लेट बाउंड्री है वहाँ ज्वालामुखी प्रक्रिया नहीं होती है। लेकिन जहाँ प्लेट बाउंड्री होता है, जहाँ प्लेट बाउंड्री होती है वहाँ वह जो है टेक्टोनिक जोन होता है, अनस्टेबल जोन होता है। हमेशा ध्यान रखिएगा, चाहे वायुमंडल हो, चाहे स्थल मंडल हो, चाहे जल मंडल हो, इन तीनों में परिवर्तन का अध्ययन करना होता है, और परिवर्तन वहाँ होने की संभावनाएं अधिक होती हैं जहाँ अनस्टेबिलिटी होती है। जहाँ चीज़ें अनस्टेबल होती है वहाँ पर परिवर्तन होने की संभावनाएं अधिक होती है। तो अगर कोई इस मैप को देखेगा तो इस मैप के बेसिस पर सबसे पहले ये एक फ्रेमवर्क है, तो इस फ्रेमवर्क में उसको इतनी जानकारी होनी चाहिए कि भाई जितने भी ये कन्वर्जेंट बाउंड्री हैं, इस कन्वर्जेंट बाउंड्री में इसे रिंग रिंग ऑफ फायर कहते हैं। अब रिंग ऑफ फायर कहते हैं तो रिंग ऑफ फायर में यहीं पर देखिए कई सारे माउंटेन हैं, ठीक है, माउंट सेंट हेलेना है, ठीक है, माउंट रेनियर है, माउंट हुड्स है, माउंट सहस्ता, ऐसे कई माउंटेन हैं। यहाँ पर माउंट कोटोपैक्सी है, माउंट ओजास डेल सलादो है, ऐसे कई माउंटेन हैं। उससे पहले इंपॉर्टेंट है कि हमें इस बाउंड्री पर जितने भी इंपॉर्टेंट वोल्केनिक माउंटेन है उसको जैसे जैसे क्वेश्चन सॉल्व करते जाइए वैसे वैसे आप इसमें ऐड करते जाइए। तो अगर हम उस क्वेश्चन को ध्यान दें तो ये जो बाल्टिक सागर है वो टेक्टोनिक बाउंड्री से दूर दूर तक इसका कोई लिंक नहीं है। जबकि अगर हम इधर की बात करें तो भूमध्य सागर, काला सागर, कैस्पियन सागर और तेथी सागर को सभी को एक माना जाता है कि ये सभी कहीं ना कहीं तेथी सागर से ही संबंधित है, ये टेक्टोनिक जोन में। अगर उस हिसाब से देखें तो उस हिसाब से इस जोन में जितने भी ये टेक्टोनिक बाउंड्री है वहाँ पर तो अनस्टेबिलिटी है, वहाँ पर भूभौतिकी घटनाएं होने की संभावनाएं अधिक रहेंगी, ठीक है। और आपने फैक्चुअल क्वेश्चन के बेसिस पर देख लिया कि भाई ठीक है बाल्टिक सागर में वोल्केनिक प्रोसेस नहीं होता है, लेकिन एक आपको टॉपिक मिल गया ना। आप ध्यान दीजिए, जब आप वोल्केनो की बात करेंगे, एक टॉपिक हुआ, तो वोल्केनो में आप लोग पहले से भी जानते होंगे कि जब वोल्केनिक प्रोसेस होता है तो वोल्केनिक प्रोसेस में विखंडित पदार्थ भी निकलते हैं, ठीक है, लावा भी निकलता है, जलवाष्प भी निकलते हैं, अन्य गैसें भी निकलती हैं। इस प्रकार के वोल्केनिक प्रोसेस को, इस प्रकार के वोल्केनिक प्रोसेस दो प्रकार आप कह सकते हैं, विस्फोटकता के आधार पर दो प्रकार के होते हैं, आप जानते होंगे। उसके बाद जब इसी वोल्केनिक प्रोसेस में अगर जल वाष्प निकल रहा है, वाटर एंड वेपर निकल रहा है और विखंडित पदार्थ निकल रहे हैं, जल वाष्प के साथ अन्य गैसें निकल रही हैं, अन्य गैसें निकल रही हैं, तो इसे कहते हैं फ्रिएटिक वोल्केनिज्म, जिसमें लावा निकल भी सकता है और नहीं भी निकल सकता है। तो सोचिए, जल वाष्प, अन्य गैसें और विखंडित पदार्थ के साथ लावा निकल भी सकती है और नहीं निकल सकती है। जब ला, जब लावा निकलती भी है उस समय भी अगर जल वाष्प अन्य गैसें अधिक मात्रा में होती हैं, वाटर वेपर, तो इसे आप कह सकते हैं अल्ट्रा, अल्ट्रा स्टीम वोल्केनिज्म भी कहते हैं, अल्ट्रा वायलेट वोल्केनिज्म भी कहते हैं, अलग अलग नाम से लोग जानते हैं, जिसको फ्रिएटिक वोल्केनिज्म के नाम से भी लोग कहते हैं कि इस प्रकार की ज्वालामुखी प्रक्रिया फ्रिएटिक वोल्केनिज्म है। अब उसके बाद देखिए, अगर वोल्केनो, वोल्केनिज्म में मड निकल रहा है, कीचड़, फ्लूइड निकल रहा है और साथ में विखंडित पदार्थ भी निकल रहे हैं, रॉक्स वगैरह निकल रहे हैं, इसे कहते हैं मड वोल्केनो। मैं सिर्फ आपको उदाहरण दे रहा हूं, उदाहरण क्या दे रहा हूं, एक आपने मैप लिया, वो टेक्टोनिक बाउंड्री का मैप है। जितने लोग क्लासेज करते होंगे, किए होंगे जियोमॉर्फोलॉजी भी, तो मैंने कहा होगा कि यही मैप मेन है, यहीं से मैंने मैं स्टार्ट कर दूंगी, मैप को ही आपको बार बार पढ़ना है। तो अगर आपके फंडामेंटल्स क्लियर है, आपको पता है कि वोल्केनिज्म क्या है, उसका प्लेट टेक्टोनिक से क्या लिंक है, प्लेट बाउंड्री वोल्केनिज्म क्या कहते हैं, किसे कहते हैं, इंट्रा प्लेट वोल्केनिज्म किसे कहते हैं, प्लेट बाउंड्री से दूर वोल्केनिक प्रोसेस कैसे होता है, ठीक है। उसके बाद अगर आपके सामने आ गया मड वोल्केनो, तो मड वोल्केनो जो है, अब मड वोल्केनो जब होता है तो उस समय मड निकलता है, कीचड़ निकलता है, साथ में विखंडित पदार्थ निकलते हैं और फ्लूइड निकलता है। इस प्रकार का जो मड वोल्केनो होता है वो रियल सेंस में, सही मायने में इनका, इनका इग्नियस वोल्केनिज्म से कोई रिलेशन नहीं है।
इनका किससे कोई संबंध नहीं है। जो मैग्मा के बनने के कारण ज्वालामुखी प्रक्रिया होती है उनसे मैग्मा मड वोल्केनो का कोई संबंध नहीं है। जानते हैं मड वोल्केनो के बारे में? नहीं सुने तो जानने, देखिए जानने को ऐसे ही मिलता है ना। अब मड वोल्केनो जो है तो पहला पॉइंट क्या हुआ है कि वर्ड तो कर यूज कर दिया गया मड वोल्केनो, लेकिन सही मायने में इनका ज्वालामुखी प्रक्रिया यानी मैग्मा के कारण होने वाली ज्वालामुखी प्रक्रिया से संबंध नहीं होता है। लेकिन जब भी पृथ्वी के अंदर में प्रेशर अगर डिस्टर्बेंस होता है और गैस जो होते हैं वो पुश करके मड वगैरह को बाहर निकालते हैं, तो इस प्रकार की ज्वालामुखी प्रक्रिया होती है। ठीक है, तो अभी जो आपने मैप देखा, कैस, काला सागर, कैस्पियन सागर, कैरेबियन सागर, इन ये सब मड वोल्केनो से प्रभावित क्षेत्र है। ये सभी किससे प्रभावित क्षेत्र है? मड वोल्केनो से प्रभावित क्षेत्र है। और यहाँ पर ध्यान दीजिए, यह जो कैस्पियन सागर है, कैस्पियन सागर की अगर हम बात करें तो आपको पता होगा, इस देश के बारे में आप जानते होंगे, अजरबैजान। ठीक है, तो अजरबैजान जो है, अजरबैजान में एक आइलैंड है डैसली आइलैंड। डैसली आइलैंड में सबसे अधिक मड वोल्केनो होता है और पूरे वर्ल्ड में 400 से अधिक ऐसे क्षेत्र हैं जहां पर जो मड वोल्केनो से प्रभावित क्षेत्र है। उनमें से सबसे अधिक मड वोल्केनो जिस क्षेत्र में होता है वो कैस, कैस्पियन सागर के अजरबैजान के पास। और 2022, 2022 में जो है यहाँ के डैसली आइलैंड पर मड वोल्केनो की एक्टिविटीज देखी गई। इसको बोलते हैं, देखिए इसको क्या कहते हैं कि रिवीजन किए और साथ में इंप्रूवमेंट कर लिए। जैसे आपने क्वेश्चन सॉल्व किया, आपने टिक मार दिया कि बाल्टिक सागर में ज्वालामुखी प्रक्रिया नहीं होती है, तो जानने का ये भी तो कोशिश कीजिए कि वहाँ क्यों नहीं होती है। और बाकी जगह जो है कैस्पियन सागर, काला सागर और कैरिबियन सागर में अगर वोल्केनिक प्रोसेस होता है तो वहाँ क्यों होता है, किस प्रकार की ज्वालामुखी प्रक्रिया होती है। जब कैस्पियन सागर और काला सागर किसी टेक्टोनिक बाउंड्री पर नहीं है, कैस्पियन सागर और काला सागर में कोई ऐसा हॉट स्पॉट नहीं है, तप्त स्थल नहीं है, तो फिर वहाँ किस प्रकार की ज्वालामुखी प्रक्रिया होती है। तो आप थोड़ा सा कोशिश कीजिएगा, गूगल में भी सर्च कीजिएगा, इधर उधर जो भटकते रहते हैं आंसर मिल सकता है।
हो गया, इतना से ज़्यादा नहीं, पाँच दस मिनट समय दीजिए। एक क्वेश्चन सॉल्व किए, पाँच मिनट समय निकालिए, उसके बारे में थोड़ा सा सोच लीजिए, फिर वहाँ रुक जाइए कि जैसे इतना आप, इतनी जानकारी आपको दे दी है और कहें कि भाई ये चाहे त्रिनिदाद का आप नाम जानते होंगे, त्रिनिदाद और टोबैगो, यहाँ पर मड वोल्केनो होता है, काला सागर में मड, तो ऐसे नाम आपको बोले चलो इस जोन में मड वोल्केनो होता है। इसका मतलब क्यों? क्योंकि सब वाटर बॉडीज हैं, ठीक है। तो कितनी बातें समझ गए कि मड वोल्केनो का सही मायने में मैग्मेटिक या इग्नियस वोल्केनिज्म एक्टिविटी से संबंध नहीं होता है। इस प्रकार के वोल्केनिक प्रोसेस में मड फ्लूइड और मड फ्लूइड और विखंडित पदार्थ तो बाहर निकलते हैं, तो इस प्रकार का वोल्केनिक प्रोसेस हमेशा कहाँ होगा? पानी के सोर्स में ही होगा ना, ठीक है ना। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, सिर्फ अब ये ऐसे ही एक फ्रेम बना लीजिए, अप्रोच समझिए, मैं क्लास नहीं ले रहा हूँ, ठीक है। वो तो मैं, हम लोगों ने जो सोचा वो आप तो कर पॉसिबल नहीं कर पाने, उसमें ऑप्शन था कनेक्ट विद फैकल्टी, एक बार मैसेज गया, कुछ लोग आए हैं, तो उसका ऑप्शन था कि आप आइए ना, बैठिए, देखिए मैं तब मैं देखूँ ना आप क्या कर रहे हैं, हम लोग देखें, समय दें आप पर, क्वेश्चन सॉल्व कराएं, आप क्या सॉल्व कर रहे हैं, कितना पढ़ रहे हैं, कितना टिक मार रहे हैं। अब ये एक ऐसा मैप ले लीजिए जो आप पहले से जानते हैं, उनको यहाँ पर पहले आप मार लिख लीजिए, फिर उसके बाद जो क्वेश्चन सॉल्व करने में आपको पता चले नई बातें उसी में ऐड कीजिए। मल्टीपल नोट्स मत बनाइए, मल्टीपल नोट्स बनाइएगा बाद में बिखर जाइएगा। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, 2001 में ही जैसे यूपीएससी में पूछा गया परतदार चट्टानों के विषय में, एकदम ये आसान प्रश्न है, ये फैक्चुअल नहीं है, ये सिंपल प्रश्न है कि परतदार चट्टानें पृथ्वी की सतह पर जलीय तंत्र द्वारा निर्मित होती है, तो कम से कम वो नहीं सॉल्व करते, ये तो सॉल्व कर लेते हैं। परतदार चट्टानों के निर्माण में पूर्व विद्यमान चट्टानों का क्षण सम्मिलित होता है, सही है। परतदार चट्टानों में जीवाश्म होते हैं, सही है। परतदार चट्टान विशिष्ट रूप में परतों में पाई जाती है। तो देखिए, तो चलिए एक क्वेश्चन आपसे नहीं बना, अगला क्वेश्चन तो आगे बढ़ते रुकते नहीं ना। अब इसको अगर आप बेस बनाएंगे तो कहेंगे कि क्या परतदार चट्टानें पृथ्वी की सतह पर केवल जलीय तंत्र द्वारा बनती है? नहीं, परतदार चट्टानें जो है, परतदार चट्टानें केवल जलीय तंत्र के द्वारा ही नहीं, अपरदन के अन्य कारकों के द्वारा भी बनते हैं, क्योंकि अपरदन के कारकों के द्वारा अवसादों के स्थानांतरण से, ठीक है, अवसादों का जब स्थानांतरण होता है और उन्हीं अवसादों का परतों में निक्षेपण होता है तो परतदार चट्टान बनते हैं। जलीय तंत्र के पास जो परतदार चट्टान बनते हैं उसमें सबसे इंपॉर्टेंट है सेल, ठीक है, और इस सेल जहां होता है सेल, ऑयल और गैस, इस पर क्वेश्चन आगे यूपीएससी ने पूछा है।
ठीक है, क्या परतदार चट्टानों के निर्माण में पूर्व विद्यमान चट्टानों में किसका, तो कहेंगे अवसादी भी हो सकता है, आग्नेय भी हो सकता है और कायांतरित भी हो सकता है, यानी इसका संबंध शैल चक्र की प्रक्रिया से, रॉक साइकिल से। परतदार चट्टानों में जीवाश्म होते हैं, बोलेंगे नहीं सभी परतदार में नहीं, ऐसे भी परतदार चट्टान बने हैं जिनकी उत्पत्ति जीवों की उत्पत्ति के पहले हुई है, तो प्री कैम्ब्रियन युग में बने हुए परतदार चट्टानों में जीवाश्म नहीं मिलते। ठीक है, विशिष्ट रूप से क्या होते हैं परतों में, इसलिए इसको स्ट्रेटिफाइड रॉक्स कहते हैं। आसान क्वेश्चन था, लेकिन इसको देखकर अगर आप इसके बेसिस पर इग्नियस रॉक्स के बारे में, मेटामॉर्फिक रॉक्स के बारे में अगर आप नहीं सोच रहे उसी समय, मान लीजिए तुरंत बन जा रहा है, तो तुरंत अगर बन रहा है तो आप इसके बारे में सोचिए, अच्छा इसके बारे में क्या जानते हैं, आगे बढ़ जाइए, कोई आवश्यक नहीं कि हर क्वेश्चन पे आप समय देंगे। अब देखिए, ज्वालामुखी पर्वत माउंट सेंट हेलेन कहाँ स्थित है? यूएसए में, आप जानते होंगे, आप ये जानते होंगे। अब अगर मान लिए जानते होंगे तो अगला पार्ट तो यही हो जाएगा ना कि यूएसए में जो ये माउंट सेंट हेलेन अवस्थित है, तो माउंट सेंट हेलेन जो यूएसए में अवस्थित है, तो आप इसको मैप में जब मार्क करेंगे प्लेट बाउंड्री के, तो आप मार्क करते हैं कई सारे इन्फॉर्मेशन मिल जाएंगे कि माउंट सेंट हेलेन जो है यूएसए में कहाँ पर है, वेस्टर्न पार्ट में है, ईस्टर्न पार्ट में, ईस्टर्न पार्ट में कन्वर्जेंट प्लेट बाउंड्री पर है, केंद्रीय विस्फोटक ज्वालामुखी प्रक्रिया होती है। तो तुरंत आपने क्या किया, वहाँ मार्क किया। जैसे माउंट हटा दीजिएगा, अगर ये रट लीजिएगा, सेंट हेलेन कीजिएगा तो सेंट हेलेन आइलैंड जो है, सेंट हेलेन आइलैंड, त्रिस्ता दा कुन्हा और एसेंशियन आइलैंड जो है, ये तीनों यूनाइटेड किंगडम का टेरिटरीज है जो है साउथ अटलांटिक ओशियन में। मान लीजिए कि आपने ये देखा और कल होकर आपको ऐसा मिल जाए Saint Helen island, Tristan da Cunha, Tristan da Cunha और एसेंशियन, ये सब आइलैंड है, ठीक है, ये सब आइलैंड है जो कि आपको कहाँ, देखिए ये सब आइलैंड है। अब जैसे मैं बोल रहा हूँ आप नोट करते जाएंगे, नोट तो कर लीजिए, लेकिन मेरा मानना यह है कि अप्रोच सीखिए, अप्रोच सीखिए कि अच्छा ऐसा भी, ऐसे भी नाम हमें मिल सकते हैं। आप देखिए जो आपने मैप, एक मैप बनाया प्लेट टेक्टोनिक, उसी में लिख दिया कि चिली में जो है, चिली अर्जेंटीना के बॉर्डर पर माउंट ओजास देल सलादो है, जो विश्व की सबसे ऊंची सक्रिय ज्वालामुखी पर्वत है। हाल ही में उसमें वोल्कनिज्म हुआ। और इक्वाडोर में माउंट कोटोपैक्सी है, तो दक्षिण अमेरिका में ये दो नाम लिखे। अगर आप उसके बाद जो है, अगर आप जाते हैं होकाइडो, होन्सू और सिकोक्यू की जगह यहाँ पर जो इम्पोर्टेंट आइलैंड है क्यूशू, तो होकाइडो आइलैंड पर एक माउंट माउंटेन है लोगान आइलैंड, ठीक है, जिसको सल्फर माउंटेन भी कहते हैं, वोल्केनिक माउंटेन से ज्वालामुखी, यहाँ पर भी वोल्केनिज्म होता है। हॉन्सो आइलैंड पर माउंट फ्यूजियामा है, जानते हैं इसके बारे में? तो माउंट फ्यूजियामा जो है, माउंट फ्यूजियामा जापान का सबसे ऊंचा पर्वत भी है। Honshu Kyushu island, Kyushu island जो है यहाँ पर सुकुराजिमा जो मोस्ट एक्टिव वोल्केनिक माउंटेन है, जो जहाँ पर जल समय समय पर वोल्केनिज्म होता है। सुकुराजिमा जो है ये इसको चेरी ब्लॉजम भी कहते हैं जापान का, चेरी ब्लॉजम आइलैंड। फिलीपींस में माउंट मेयो है, माउंट ताल है, माउंट बुलसान है, ये सब लूजॉन आइलैंड पे है। अब आप सोचिए, ये जो मैं आपको नाम बता रहा हूँ ये Physical Geography का ही है ना, लेकिन Physical Geography में जब आप फैक्चुअल क्वेश्चंस करेंगे तो मैं ऐसा क्यों आपके दिमाग में ये क्वेश्चन बता रहा हूँ, फैक्ट्स, फैक्ट का कोई लिमिट नहीं होता है। अगर कोई आपसे फैक्चुअल क्वेश्चन सॉल्व नहीं हो रहा है तो तनाव दबाव मत लीजिए, उस फैक्ट्स को लीजिए और मेन फ्रेमवर्क में उसको ऐड कीजिए कि अगर आपने वोल्केनिज्म जो प्लेट बाउंड्री मैप है उसमें पहले से जो आप वोल्केनिक माउंटेन जानते हैं उनमें इसको ऐड कीजिए। हो सकता है ये ना आए, लेकिन जो आप पहले से जानते हैं वहीं से आ जाए, वो आप लैक ऑफ रिवीजन के कारण उससे आप वहीं गलत हो जाएगा। ठीक है, तो आपने क्या किया, एक क्वेश्चन सॉल्व किया, आपने देखा कि अच्छा इसका आंसर यूएसए है, तो इसका मतलब आपके पास समय है, आप सॉल्व कर लिए, अब रिवाइज कीजिए, उसी टाइम मत कीजिए, फर्स्ट टाइम में सॉल्व करेंगे। जैसे आज जो आपको क्वेश्चन मिलेगा वो यहाँ सॉल्व कीजिएगा और धीरे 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 समय निकाल कर अगर 25 क्वेश्चन हो, 30 क्वेश्चन जितने भी हो, उनको अभी से लेकर आप एक वीक का समय दीजिए, दो दो तीन तीन क्वेश्चन लीजिए और उस क्वेश्चन के बेसिस पे क्या कीजिए, 10-10 मिनट का समय निकालिए डेली, और उसी क्वेश्चन के माध्यम से जो पहले से आपने टॉपिक पढ़ लिया है उसको रिवाइज करके इम्प्रूव कर लीजिए। ठीक है, तो देखिए ये क्वेश्चंस, ऐसे प्रश्न अगर आपको मिल रहे हैं, अब देखिए ये जैसे आपके सामने ऐसा मैप है, अब इस मैप में आप मार्क कर लेंगे ना कि भाई देखिए यहाँ माउंट सेंट हेलेना है, यहाँ पर माउंट रेनियर है, माउंट हुड्स है, यहाँ पर माउंट ओजा सलादो या माउंट कोटोपैक्सी है। इधर आपने मार्क कर लिया सभी का नाम, इधर आपने मार्क कर लिया कि देखिए इस सब जितने भी प्लेट बाउंड्री यहाँ पर convergent plate boundary, divergent plate boundary पर यहाँ वोल्केनिक माउंटेन उसके पास, तो जो आपको नाम मिलता जा रहा है एक ऐसा मैप लेकर रखे रहिए।
और जब कोई नाम मिले क्वेश्चन सॉल्व करने में, प्रीवियस क्वेश्चन सॉल्व करने में, न्यूज़पेपर मैगजीन पढ़ने में, तो उसे ऐड कर लीजिए। जैसे अभी हाल ही हाल फिलहाल में न्यूज में कौन सा कौन सा माउंट वोल्केनिक माउंटेन न्यूज में आ गया, हवाईयन द्वीप समूह में। तो अब हवाईयन द्वीप समूह खोजना पड़ेगा ना कि हवाईयन द्वीप समूह यहाँ पर कहाँ पर है, यहाँ पर है, यहाँ पर है, किधर है। मान लीजिए ये दे दिया जाएगा, ये दे दिया जाएगा, ये दिया जाएगा, तो खोजना पड़ेगा ना कि हवाईयन द्वीप समूह। तो सेंट्रल क्रॉस हवाईयन द्वीप समूह को क्रॉस रोड्स ऑफ पैसिफिक भी कहते हैं, प्रशांत महासागर का उसे चौराहा भी कहते हैं, और वो वोल्केनिक लाइन का एग्जाम्पल है। तो अभी आपने न्यूज में पढ़ा तो मार्क कर लीजिए केवल इतना ही। और फिर देखिए ये इंट्रा प्लेट वोल्केनिज्म का एग्जाम्पल है, प्लेट बाउंड्री से दूर है। तो पहले आपको पता होना चाहिए कि हवाईयन जो है, हवाईयन टाइप ऑफ वोल्केनिज्म जो होता है वो क्या होता है, स्ट्रोम्बोलियन क्या होता है, वोल्केनियन क्या होता है, वही नहीं जानते थे, जानने से क्या फायदा है। ठीक है, तो डरिएगा नहीं। अभी से लेकर कब तक एग्जाम देना है कि तैयारी करने का समय है? अभी जनवरी चल रहा है ना, फरवरी में आ गया, तो फरवरी है, मार्च है, अप्रैल है, तीन महीने में बहुत कुछ है। तीन महीने में लोग मेंस देकर इंटरव्यू देने लगते हैं। आप भी वैसा ही कीजिएगा। हाँ, ये जो सामने आपके मैप रख रहा हूँ, पहले देखिए कि ऐसा कोई मैप आपने अपने सामने अपने सामने ऐसा कोई मैप पहले से बनाया कि नहीं, उसी में ऐड करते जा रहे हैं कि नहीं। ठीक है, उनमें ऐड कर रहे हैं कि नहीं। अब देखिए ये क्वेश्चन जैसे है, ये क्वेश्चन आपने सॉल्व भी किया होगा कि रिक्टर स्केल, मर्कैली स्केल, तो इसका इसका जवाब, क्योंकि रिक्टर स्केल के रिक्टर स्केल एक लघुगणकीय मापक्रम है और इसके में एक अगर वैल्यू बढ़ता है तो एम्पलीट्यूड में दस गुना वृद्धि होती है। ठीक है, और स्केल के प्रत्येक पूर्णांक पठन पर ऊर्जा कितना बढ़ता है, थर्टी टू टाइम्स। अब आप सोचिए कि चूंकि आपने ये सॉल्व भी नहीं किया है बल्कि इसको आपने सोचा समझा, तो आज भी याद आ जा रहा है ना, जबकि आप सोच कर नहीं आएंगे कि यही ये हमें सोचना पड़ेगा। अब इसके साथ आप क्या कीजिए कि आप इसमें कह दिए कि यह केवल एक सही है, आप जानते हैं तो कम से कम रिक्टर स्केल को के बारे में कि रिक्टर स्केल स्केल में हम मैग्नीट्यूड मेजर करते हैं, मर्कैली स्केल में हम इंटेंसिटी का मापन करते हैं, रिक्टर स्केल के समय हम भूकंप मूल से जो ऊर्जा का निष्कासन होता है, ऊर्जा का निष्कासन होता है उसके उसका उसके जो है मैग्नीट्यूड को मेजर करते हैं, उसके एम्पलीट्यूड को और उसके उसके क्या कहते हैं आप ऊर्जा का कितना मात्रा में निष्कासन होता है उसकी उसका आकलन करते हैं। रिक्टर स्केल के लिए हम सिस्मोग्राफ का यूज करते हैं।
रिक्टर स्केल में जो स्केल होता है उसमें वैल्यू वन से लेकर नाइन तक हो सकता है। और यहाँ देखिए कि आपसे सिर्फ एक नज़र दौड़ा लीजिएगा तो कहेंगे ये रेयर होगा, ठीक है। ये दिया हुआ अर्थक्वेक एनर्जी टेन टाइम्स, अब यहाँ इतना ही से आपको देखिए क्वेश्चन मिल जाएगा, पढ़ने की भी जरूरत नहीं है, ठीक है। तो ऐसा आप इस इस तरह का आप तो भूगोल में ये अप्रोच फॉलो करना होगा। भूगोल में जैसे रिक्टर स्केल जान रहे हैं तो रिक्टर स्केल को मर्केली स्केल से कंपेयर कीजिए। पहले देखिए कि एक वैज्ञानिक विधि पर आधारित है, दूसरा अवलोकन पर आधारित है। एक में एक में हम सिस्मोग्राफ की सहायता से मैग्नीट्यूड मेजर करते हैं रिक्टर स्केल में, तो दूसरे में हम इंटेंसिटी मेजर करते हैं। एक में सतह पर होने वाले कंपन के प्रभाव का आकलन करते हैं, दूसरे में ऊर्जा के निष्कासन की मात्रा का और आयाम का मापन करते हैं। एक में जो हम ये देखते हैं कि ईपी सेंटर से दूर जाने पर कंपन अधिक हो रहा है, कम हो रहा है। एक जगह ईपी सेंटर से हम रिक्टर स्केल बता देते हैं, कंपेयर हो गया। और वो जानते हैं तो इस पर ज़्यादा समय मत दीजिए, रिवाइज कर लीजिए। अब ये देखिए, इसमें इसमें सभी सही है आप तो कह देंगे, सभी सही नहीं है, सभी सही है, सभी सही है। विद्युत चुंबकीय तरंग जो विद्युत चुंबकीय विकिरण के रूप में क्वेश्चन कर रहा है कि पृथ्वी के पृष्ठ पर गतिक परिवर्तन लाने के लिए जिम्मेदार, तो यह प्रश्न किससे है? अर्थ मूवमेंट से। तो पृथ्वी चुंबकीय विद्युत चुंबकीय विकिरण के रूप में जो सतह को सौर ऊर्जा की प्राप्ति होती है वही तो मौसम में परिवर्तन का कारण है, और मौसम में परिवर्तन के कारण ही तो वेदरिंग होता है, तो ये तो सही होगा ही होगा। पृथ्वी के अंदर में रेडियो सक्रिय तत्वों के विघटन के कारण जहाँ टेम्परेचर बढ़ता है और जहाँ जहाँ टेम्परेचर के बढ़ने से हीट रिलीज होता है वह भूतापीय ऊर्जा का स्रोत है। ये तो होगा अंतर्जात बल। गुरुत्वीय बल, गुरुत्वीय बल नहीं होता तो वेगनर ने अपने सिद्धांत में भी कहा कि गुरुत्वीय बल के कारण ही तो महाद्वीपों का विखंडन विस्थापन हुआ। एक बल कारण बताया था ना, गुरुत्वीय बल के कारण ही प्लेट का सब में स्लैब पुल होता है। पृथ्वी का घूर्णन अर्थ के रोटेशन से, पृथ्वी अपने एक्सिस पर रोटेट करती है तो अभिकेंद्रीय बल काम कर रहा है ना, अपकेंद्रीय बल कार्य कर रहा है। अर्थ के रोटेशन से अभिकेंद्रीय और अपकेंद्रीय बल कार्य करता है, तो पृथ्वी के घूर्णन के कारण जो बल उत्पन्न होता है उसका भी प्रभाव है। प्लेटों का संचलन तो है ही, और पृथ्वी का परिक्रमण, तो पृथ्वी के परिक्रमण के कारण मौसम में परिवर्तन होता है, ठीक है। तो अब देखिए, अब आपसे कहा जाएगा कि ये सभी सबके सबके पीछे कोई ना कोई कारण है, और हर एक पॉइंट जो वर्ड दिया गया, हर एक वर्ड एक क्वेश्चन है, जो आगे आपको देखिए यूपीएससी नहीं पूछा है।
यहाँ के यूपीएससी के द्वारा ही प्रश्न किया गया। अब देखिए, निम्नलिखित में किस घटना के जीवों के विकास को प्रभावित किया है? आसान प्रश्न है। आप लोग का आप कहेंगे क्या होगा इसमें? दोनों होगा। मान लीजिए आप ये जानते हैं, अब ये जानते हैं तो अब इसका रिवीजन करना है, तो रिवीजन करने के लिए ऐसा मैप, ऐसा डायग्राम उठाइए और डायग्राम उठाकर कहिए कि भाई इसके बारे में चाहे मेसोसॉरस हो, ठीक है, चाहे वो लेमिंग हो, ठीक है, चाहे वो ग्लोसोप्टेरिस हो, इस प्रकार के जो जीवाश्म मिले हैं वो कहाँ कहाँ मिलते हैं। इस डायग्राम का केवल अध्ययन कीजिए और अध्ययन करके ये देखिए कि भाई ठीक है, मेसोसॉरस जो है एक पानी में मिलने वाला सरीसृप है, तो इसके जीवाश्म देख रहे हैं, डायग्राम केवल बता रहा है कि कहाँ मिल रहे हैं, साउथ अमेरिका और अफ्रीका। साउथ अमेरिका और अफ्रीका में यहाँ देखिए यह जो है फॉसिल्स जो फर्न है ग्लोसोप्टेरिस, उसके जीवाश्म कहाँ मिल रहे हैं? साउथ अमेरिका, अफ्रीका, अंटार्कटिका से लेकर ऑस्ट्रेलिया में, ठीक है। यहाँ देखिए कि लिस्ट लिस्ट्रोसॉरस है, उसके जीवाश्म कहाँ मिल रहे हैं? अफ्रीका, इंडिया और अंटार्कटिका में। ये देख रहे हैं, एक बार देखें आगे बढ़ जाइए, रटिए मत, फिर ये घूम कर आ जाएगा। और ऐसे आपने क्या कहा कि महाद्वीपों का जो विस्थापन हुआ, उस विस्थापन से जो ये जैविक है, जैविक विकास पर प्रभाव पड़ा, इनका भौगोलिक क्षेत्र क्या हो गया? सीमित हो गया। कई लिए कई ऐसे भी जीव थे जिनके लिए एडवर्स कंडीशन हो गया, ठीक है। तो अब फॉसिल एविडेंस ये आपने यहाँ देखा, तो फॉसिल एविडेंस के साथ साथ आप वेगनर के महाद्वीपीय विस्थापन का मैप देखें, ये देखिए, इसका भी जवाब आप लोग जानते होंगे। तो बैरन द्वीप ज्वालामुखी भारतीय राज्य क्षेत्र में स्थित एक सक्रिय ज्वालामुखी है, ठीक है। बैरन द्वीप ग्रेट निकोबार से लगभग, तो अब जैसे जवाब तो आप जानते ही होंगे, जिनको इसका इनका इसका जवाब पता होगा उनको लगता है अरे यार ये क्या क्वेश्चन है, ये तो मैं जानता ही हूँ। तो आपको सॉल्व करने आ जा रहा है तो एक स्टेप आगे बढ़िए, रिवाइज कीजिए और इम्प्रूव कीजिए। फिर ये देखिए कि जो बैरन द्वीप है वह भारतीय राज्य क्षेत्र में स्थित एक सक्रिय ज्वालामुखी पर्वत है। तो क्या भारत में बैरन द्वीप ही एक ज्वालामुखी पर्वत है? क्योंकि active volcanic mountain, active volcanic mountain के साथ साथ आपको डॉर्मेंट भी होते हैं, एक्सटिंक्ट भी होते हैं, और साथ में डॉर्मेंट एक्सटिंक्ट के साथ साथ आपको पता चल गया है कि वोल्केनो फ्रिएटिक भी होते हैं, मड वोल्केनो भी होता है। तो इस प्रकार से आप सोचिए। दूसरा वर्ड है बैरन द्वीप ग्रेट निकोबार से लगभग। तो अब सबसे पहले ये देखिए कि अंडमान निकोबार द्वीप समूह में कौन कौन आइलैंड का सही क्रम क्या है।
तो हम जैसे मान लीजिए कि इस इस क्वेश्चन का, पहले इस क्वेश्चन में तीसरा स्टेटमेंट दिया गया है, क्या बोलें चलो ये गलत है, ये भी गलत है, तो सही क्या है? ये तो सही स्टेटमेंट हो गया ना। आप सॉल्व, मैं तो जान, मैं तो ये मान कर चल रहा था कि मैं आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन दूंगा तो आप फटाफट फटाफट टिक मार के तैयार होकर बैठे रहेंगी, तो मैं जानता हूँ, इसे तो मैं देख रहा था ना। ये तो हो गया कि आप जान गए इस प्रश्न का जवाब केवल एक सही है, तो इन दोनों की जगह सही क्या है ये जानना होगा। तो देखिए आप क्या करेंगे, ऐसे मैप देखें, ऐसा पहले अपना खुद, यहाँ तो मेरे चूंकि ये अगर यही क्लास होता तो मैं आपको मैप ड्रॉ करके दिखा देता, क्योंकि यहाँ पर क्लास नहीं, आप आए हैं ये सोचकर कि आपको क्वेश्चन दिया जाएगा, उसको आप सॉल्व करेंगे, उसे डिस्कस किया जाएगा। लेकिन ये सब्जेक्ट का नेचर अलग है, इसमें क्या है वो क्वेश्चन देखें, क्वेश्चन देखने के बाद आप तुरंत क्या किए, अगर अंडमान निकोबार आइलैंड की बात है तो नॉर्थ अंडमान, उसके बाद उसके बाद मिडिल अंडमान, उसके बाद south Andaman, little Andaman, lower Andaman, उसके बाद लिटिल अंडमान। और लोअर अंडमान जो है, इस लोअर अंडमान के साथ पोर्ट ब्लेयर के पोर्ट ब्लेयर के लगभग 130, 38, 40 किलोमीटर के पास जो बैरन द्वीप है। तो पहले तो ये बेसिक फ्रेमवर्क होना चाहिए ना कि north Andaman, middle Andaman, little Andaman, lower Andaman, little Andaman, उसके बाद निकोबार में कार निकोबार, कार निकोबार के बाद लिटिल निकोबार, उसके बाद ग्रेट निकोबार। अब बताइए, ये प्रश्न आपसे गलत नहीं होने चाहिए। सबसे पहले बेसिक क्या है कि आप अंडमान निकोबार द्वीप के बारे में पूरा अनुसंधान कर लिए और यह नहीं पता अंडमान निकोबार द्वीप से वो है कहाँ पे। तो पहले अंडमान निकोबार द्वीप समूह का ऐसे पहले फोटो बनाएंगे ना, और कम से कम पहले वो फ्रेमवर्क में ही जब कुछ भी आएगा तो सोचेंगे ना। अब अंडमान निकोबार द्वीप समूह का आपने एक सीक्वेंस तैयार किया, ये है ज्योग्राफी। इसको याद नहीं करना है, ये नहीं कि अब रटना शुरू कर दिए। जब कभी भी आप अंडमान निकोबार द्वीप समूह के बारे में कुछ भी पढ़ेंगे तो वही सामने जो आपने फिगर बनाया उसको, उसमें ही उसी फ्रेमवर्क में जाकर सोचेंगे। अब अगर आपसे कहा गया कि यहीं पर जो है बैरन आइलैंड है, नारकोंडम आइलैंड है, यह भी अंडमान सागर में है। बैरन आइलैंड जो है एक्टिव वोल्केनो माउंटेन है, तो नारकोंडम आइलैंड जो है वो डॉर्मेंट है। तो एक्टिव का मतलब जो हाल फिलहाल में जिसमें जहां विस्फोट हुआ है, अब क्वेश्चन को ध्यान दीजिए, यूपीएससी ने प्रश्न कैसे किया है। यहाँ लिखा है 1991 में, तो ऐसा जैसे आपने स्टेटमेंट देखा तो स्टेटमेंट देखने के बाद आप क्या कीजिए कि पहले देखिए कि जो ये वोल्केनो हुआ है इसका टाइम कि 1991 में हुआ, 1994-5 के समय हुआ, उसके बाद 2004 में सुनामी आया था। अब 2004 में जब सुनामी आया तो सुनामी के आने के कारण जो है प्लेट मूवमेंट हुआ, डिस्टर्बेंस हुआ, उस कारण से यहाँ पर 2005 में वोल्केनो हुआ और इस कारण से 2008 में यह प्रश्न भी पूछा गया। सुनामी के समय, सुनामी आने के बाद यहाँ पर जो इंदिरा पॉइंट है, जो भारत का दक्षिणतम बिंदु है, वो डूब गया और उसके आने के बाद पोस्ट सुनामी के समय जो है यहाँ पर वोल्केनिक प्रोसेस भी हुआ था। और अभी इसके बाद 2017 में भी बैरन आइलैंड में वोल्केनिज्म हुआ। तो स्टेटमेंट तो सही दिया, लेकिन पूछा पिछले वर्ष, मतलब इसके पहले जो हुआ है वो 1991 में हुआ है, सबसे पहले लास्ट में, जबकि जिस समय पूछा गया तो समय 2005 में। अब सोचिए, अब इससे आपने क्या सीखा? इससे आपको ये सीखना है कि हाल फिलहाल के 2-3 वर्षों में, या जो आप न्यूज़पेपर मैगजीन में जब पढ़ेंगे तो जितने भी वोल्केनिक एक्टिविटीज हुए हाल फिलहाल में वर्ल्ड में, तो टाइमलाइन में देखना है कि हाल फिलहाल 2020 में, 2018 में, 19 में, 20 में, 21 में, 22 में, ये 3-4 वर्षों में कहाँ कहाँ वोल्केनिक प्रोसेस हुआ है, टाइमलाइन। तो चूंकि आप मैप में मार्क किए रहेंगे तो जहाँ पर हाल फिलहाल में वोल्केनिक एक्टिविटीज हुआ होगा वह सभी लोकेशन, वह रीजन, वह जोन आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा। ठीक है। अब आपने कहा कि ठीक है, बैरन आइलैंड जो है ये एक्टिव वोल्केनो है, नारकोंडम जो है डॉर्मेंट है। यहीं पर अंडमान सागर में एक आइलैंड है बारतंग, बारतंग आइलैंड में जो है मड वोल्केनो होता है। ठीक है। तो अब सोचिए, बारतंग आइलैंड जो है अंडमान सागर में ही इसी जगह पर जहां मड वोल्केनो होता है। और उसके बाद धीनोधर, धीनोधर हिल जो है ये भुज में है, ये यहाँ एक्सटिंक्ट वोल्केनिक, ठीक है। तो एक्सटिंक्ट वोल्केनिक यानी ये एक्सटिंक्ट हो चुका है, तो एक्सटिंक्ट का मतलब भविष्य में भी यहाँ ज्वालामुखी प्रक्रिया होने की संभावनाएं नहीं है। डॉर्मेंट का मतलब जहाँ भविष्य में हो सकता है लेकिन कई वर्षों से नहीं हुआ है। ठीक है। अ-, अरावली पर्वतीय क्षेत्र में धोसी हिल है जो एक्सटिंक्ट वोल्केनिक माउंटेन है।
ठीक है, तोशम हिल है जो एक्सटिंक्ट वोल्केनिक माउंटेन है। मैं सिर्फ आपको ये बताना चाह रहा हूं, आप फैक्ट के पीछे भागते हैं ना, फैक्ट का कोई लिमिट नहीं है, फैक्ट का कोई लिमिट नहीं है। तो फैक्चुअल आपका कितना फैक्ट पर कमांड है, इससे कभी अपना आकलन मत कीजिए कि आपकी पीटी की तैयारी हुई है कि नहीं। सिलेबस में दिए गए जो टॉपिक है जीएस का, ना केवल ज्योग्राफी का, ना केवल हिस्ट्री का, बल्कि ओवरऑल जीएस में जितने सिलेबस में जो आप लोगों को टॉपिक दिया जा रहा है, जहां से प्रश्न अधिकांश पूछे जा रहे हैं, उन पर आपकी समझ है कि नहीं। नहीं तो फैक्ट देख रहे हैं, आपको आपको रोज आइएगा, रोज दस फैक्ट, एक हजार फैक्ट बता दिया जाए, फिर आप हतोत्साहित हो जाइए। और यही होता है आपके साथ में जो लोग रहते हैं, फैक्ट पर बम्बार्डमेंट करते हैं, बहुत जानते हो तो ये बताओ, बहुत पढ़े हो तो ठीक है। और लोग क्या करते हैं, गाइड में वन लाइनर लिख लिख कर लिख लिख कर उसी में दो एक फैक्चुअल क्वेश्चन मिल गया, उसी में परेशान। तो आप उसको क्या कीजिए, क्वेश्चन देखें, आपको बैरन आइलैंड पर क्वेश्चन मिला तो आपने देखा कि अच्छा इस प्रकार के भी प्रश्न यूपीएससी पूछ रही है, तो हम क्यों ना जब वोल्केनिज्म पूरे वर्ल्ड में जो विश्व में ज्वालामुखी प्रक्रिया से प्रभावित क्षेत्र है उसको इंपॉर्टेंट वोल्केनिक रीजन को मैप में मार्क कर लें। और जब कभी भी न्यूज़पेपर मैगजीन में कभी किसी प्लेस के बारे में आए न्यूज़ तो उसको हाईलाइट कर दें और हाईलाइट करें। हाईलाइट करने के बाद फिर लास्ट में जैसे अभी अंतिम के जब फरवरी मार्च के बाद मार्च का समय आए तब हम देखें कि अच्छा कौन कौन से हमने मैप को हाईलाइट किया मैगजीन या न्यूज़पेपर पढ़ते हुए, उस पर थोड़ा फोकस कर लिया तो आंसर बन जाएंगे। आप देखिए ये सब क्या है, तो आपको क्या मिल गया, बैरन आइलैंड, नारकोंडम आइलैंड, एक एक्टिव है, दूसरा डॉर्मेंट है, ये बारतंग मड वोल्केनो है, धीनोधर हिल, धोसी हिल, तोशम हिल, ये सब एक्सटिंक्ट है, एक्सटिंक्ट हो गया है वोल्केनिक, यहाँ कहीं दूर दूर तक ज्वालामुखी प्रक्रिया होने की संभावनाएं नहीं है। और आपने क्या किया, इस क्वेश्चन के माध्यम से जो आपके सामने क्वेश्चन आया था उसके माध्यम से आपने ये भी देख लिया कि कब लास्ट में कब हुआ, ये भी देख लिया कि एकमात्र जो सक्रिय ज्वालामुखी है इसके अलावा ज्वालामुखी कौन सा है। उसके बाद इसी जोन में आगे बढ़ेंगे तो इंडोनेशिया के रीजन में माउंट सेमेरू में हाल फिलहाल में हुआ था, तो ऐसे जोन ऐड करते रहिए। तो एक टॉपिक मिल गया ना आपको, क्वेश्चन देख रही है यूपीएससी बार बार पूछ रही है। अब इस क्वेश्चन को देखिए, ऑप्शन चलिए एक एक करके आप टिक कर लिए होंगे, उसके बाद मैं देखूंगा कि पृथ्वी का चुंबकीय क्षेत्र हर कुछ सौ हजार सालों में उत्क्रमित हुआ है। इतना तो कॉमन सामान्यतः आप लोग पढ़े होंगे कि पृथ्वी का जो केंद्र है, पृथ्वी का जो कोर है केंद्र, वो दंड चुंबक के जैसा व्यवहार करता है, बार मैग्नेट के जैसा। उसके अंदर में एक चुंबक है जिसका जो मैग्नेटिक पोल है उसका रिवर्सल भी होता रहता है। तो कहें चलो यार कुछ यहाँ कोई कुछ सौ हजार सालों में, तो ये सही होगा। ये बताइए क्यों गलत है? पृथ्वी जब चार हजार मिलियन वर्षों से भी अधिक पहले बनी, तो पहले बताइए इतना स्टेटमेंट सही है या नहीं? इतना यह स्टेटमेंट सही है, इसके पहले ही पृथ्वी बनी है, लेकिन इसके आगे तो ऑक्सीजन 54% थी और कार्बन डाइऑक्साइड नहीं थी। एक्सट्रीम स्टेटमेंट ये गलत है, क्योंकि जब पृथ्वी की उत्पत्ति हुई थी तो उस समय एटमॉस्फेयर एन ऑक्सीजनिक था, साइंस है। उस समय कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा अधिक थी। जैसे जैसे शैवाल फोटोसिंथेसिस के द्वारा शैवाल कार्बन डाइऑक्साइड को एब्जॉर्ब करते गए और ऑक्सीजन को रिलीज करते गए, an oxygenic atmosphere oxygenic atmosphere में चेंज होता गया। बताइए तथ्यात्मक इस फैक्ट को नहीं भी जानते हैं तो भी आप इस क्वेश्चन का कहाँ फैक्चुअल है। और लेकिन इससे एक बात समझ में आ गया कि हमें जियोलॉजिकल टाइम स्केल की समझ होनी चाहिए। ठीक है, जब जीवित जीव पैदा हुए, इसी से इसका जवाब मिला, उन्होंने पृथ्वी के आरंभिक वायुमंडल को बदल दिया, तो यह सही है। तो एक और तीन। अब देखिए इससे आपने क्या सीखा है कि हमें जियोलॉजिकल टाइम स्केल की समझ होनी चाहिए। जियोमैग्नेटिज्म जो चैप्टर है, जियोमैग्नेटिज्म, इसकी बेसिक समझ, ऐसे डायग्राम लीजिए और ये है जीरो डिग्री और जो मैग्नेटिक इक्वेटर है वो ऐसे, और जो ये नॉर्थ पोल साउथ पोल है उसकी जगह सही मायने में जो नॉर्थ, जो पृथ्वी का जो चुंबक है south pole, south magnetic pole है वो इधर है और नॉर्थ मैग्नेटिक पोल इस तरफ है।
ये मैं सिर्फ अप्रोच बता रहा हूँ। ये आपके, आपका जो क्वेश्चन पेपर है उस क्वेश्चन पेपर के साथ जैसे मान लीजिए कि हुआ कि हर क्लास में आपको मटेरियल मिल रहा होगा ना, इसमें नहीं मिला, इसमें कोई मटेरियल मिला एक्स्ट्रा मटेरियल सप्लीमेंट में। ज्योग्राफी में एक्स्ट्रा मटेरियल क्या दिया जाए, जितना पढ़े में उतना ही बहुत है, उसका एटलस फोटो देखते रहिए। ज्योग्राफी में एक बार आपका बेसिक ये साइंस है ना, आपको ये नहीं पता दंड चुंबक किसे कहते हैं, तो एक बार दंड चुंबक मैग्नेटिज्म देखिए। अब इसको बोलते हैं कि चुम-, चुंबकीय विसंगति है, होना चाहिए नॉर्थ पोल साउथ पोल ऐसे, साउथ पोल नॉर्थ पोल ऐसे है, इस प्रकार से। अब ये चुंबकीय विषुवत रेखा, यह चुंबकीय विषुवत रेखा कहाँ से गुजरती है, तो अरे लग रहा है कि हमारे भारत के पास से भी कहीं से गुजर रही है। तो ऐसा कुछ भी जो हमारे देश से संबंधित उस पर विशेष रूप से ध्यान देना होगा। और उसके बाद आप देखिए यहाँ मैग्नेटिक फोर्स ऐसा निकल रहा है, यहाँ रिवर्सल हो गया। अब रिवर्सल की बात करेंगे तो रिवर-, रिवर्सल वो लिख रहा है कुछ सा-, साल सौ वर्ष पहले हुए, तो यहाँ पर कुछ भूवैज्ञानिक हैं, गिलबर्ट हैं और एक मोतियामा है, इन दोनों के नाम पर रिवर्सल का नाम दिया गया, ठीक है। और एक भूवैज्ञानिक है गॉस और दूसरा है ब्रुन्स, इनके नाम पर नॉर्मल मैग्नेटिक ड्यूरेशन का जो रिवर्सल हुआ इस समय नॉर्थ पोल किधर चला गया, ज्योग्राफिकल नॉर्थ पोल की तरफ, और साउथ पोल किधर आ गया, ज्योग्राफिकल साउथ पोल की तरफ। मैं आपको सिर्फ उदाहरण दे रहा हूं कि मान लीजिए यह प्रश्न आया और इस प्रश्न को देखते ही आपने बोला कि अच्छा इस प्रश्न को देखकर पढ़िए मत, डायग्राम निकालिए, जियो मैग्नेटिज्म रिवर्सल का इमेज निकालिए और इमेज को निकाल कर देखिए, समझने का कोशिश कीजिए कि इमेज क्या कह रहा है, आपको आंसर मिल जाएगा। उसके बाद अगर ये नाम मिल गया पढ़ने पर कि गिलबर्ट, मोटियामा, गॉस, ब्रुन्स, देख लीजिए, नोट कर लीजिए कि अच्छा जब, जब नॉर्मल था, पहले नॉर्मल उत-, उत्क्रमण था, ऐसे आया, इसको मैग्नेटिक इपोज भी कहते हैं कि गिलबर्ट हुआ, उसके बाद ऐसे लिखा हुआ मिल जाएगा कि फिर उसके बाद गॉस आया, फिर मोटियामा आया, ब्रुन्स आया, तो देख लीजिए। अब इसके बाद यहाँ पर जो ये जो मैग्नेटिक पोल है, तो जो हमारे चट्टान में, क्रस्ट में, जो हमारे पृथ्वी में मैग्नेटिक फोर्स, मैग्नेटिक फोर्स लग रहा है, वो पृथ्वी के आंतरिक भाग से ही तो आ रहा है ना। तो जो पृथ्वी के अर्थ में जो मैग्नेटिक फोर्स काम कर रहा है उसमें से सबसे ज्यादा योगदान किसका है? पृथ्वी के केंद्र में जो चुंबक है उसका योगदान है। और आज के समय में ये न्यूज में है कि हमारे नॉर्थ पोल और साउथ पोल पर सोलर रेडिएशन के कारण जो magnetic force, magnetic layer develop होता है, जिसको मैग्नेटोस्फेयर कहते हैं। और इस मैग्नेटोस्फीयर के बारे में अगर आपने पढ़ा होगा तो उसके बाद ऑरोरा बोरियालिस और ऑरोरा ऑस्ट्रेलिस रिलेट कर लीजिए। तो आयन मंडल में जहां पर एक सौर विकिरण के कारण चुंबकीय क्षेत्र का विकास होता है उसे मैग्नेटोस्फीयर का भी नाम दिया गया। वहां के पार्टिकल आयोनाइज्ड हो जाते हैं। वहां पर जो डिफरेंट कलर दिखाई देता है नॉर्थ पोल और साउथ पोल पे, उसको नॉर्थ नॉर्दर्न लाइट और सदर्न लाइट भी कहते हैं, उसका नाम भी दिया गया। एक बार रिवाइज करिए, इसी डायग्राम को अपडेट करते रहिए। पढ़े हैं कि नहीं पढ़े हैं अभी? नहीं नहीं पढ़े कोई बात नहीं, अभी समय बहुत है, अभी जो है बहुत टाइम है, अभी से भी करेक्शन सुधर जाइएगा, अनुशासित हो जाइएगा और एक सही डायरेक्शन में चलिएगा। कि जैसे आपको तरीका बता दिया कि दुनिया भर का मैटर पढ़ने में लगे हुए हैं, ऐसे उठाएं और देख लिया, आपको कुछ कुछ इन्फॉर्मेशन मिला, यहाँ डायग्राम में ऐड कर लिया तो आंसर आपको मिलता जाएगा। अब देखिए ऐसे आप देखेंगे तो देख रहे हैं ज्योग्राफिकल नॉर्थ पोल जो है वो अपने पोजीशन से कैसे, जब मैग्नेटिक पोल का चेंजेज हो रहा है, ऐसा लिखा है earth shifting magnetic north pole, तो जो, जो मैग्नेटिक एनोमली है तो ऐसा आपको डायग्राम मिल जाएगा। बहुत ज़्यादा नहीं है, मोटे तौर पर देखिएगा पीटी में क्वेश्चन हो जाएगा। अभी ये नहीं कि आप साइंटिस्ट बन गए, अब पृथ्वी के केंद्र में जाकर जो है मैग्नेटिक पोल को खोजना शुरू कर दिए। पाँच से दस मिनट एक क्वेश्चन सॉल्व किया, उससे रिलेटेड टॉपिक को पाँच से दस मिनट समय नहीं देना है, उसके बाद उसको भूल जाना है, उसके बाद उस पर दिमाग नहीं है। हाँ, आप उसको क्या कर रहे हैं, जो सॉल्व कर रहे हैं तो कम से कम उसको किसी ना किसी एक फ्रेमवर्क में उसको ऐड कीजिए, तो आंसर ऐसे मिलता जाएगा। देखिए जियोलॉजिकल टाइम स्केल है, यह जो ऐसा नाम आ गया हैडियन, देखिए four four five seven zero million year ago लिखा था ना, और four thousand million years ago, तो हैडियन है, इस समय पृथ्वी की उत्पत्ति हुई, ठीक है। ये ह्यूरोनियन है, ये सबसे ओल्डेस्ट ग्लेशियल एज है, कार्बोनिफेरस युग जो उस समय ग्लेशिएशन हुआ था, तो सबसे पुराना जो समय ह्यूरोनियन है। उसके बाद जो है क्रायोजेनियन है, यह जो है सबसे ज़्यादा डायनामिक इन्वायरमेंट चेंज जो हुआ वो इस समय हुआ।
तो जैसे जियोलॉजिकल टाइम स्केल देखें, प्लिस्टोसीन का आपने आपने नाम सुना, इस समय कई फेज थे ग्लेशिएशन के, ठीक है, जैसे गुंज, मिंडल, रीस और वुर्म। ग्लेशिएशन हुआ, ऐसे नाम मिल गया आर एम, यानी गुंज, मिंडल, रिस और उर्म। एक बार पढ़ लिए, फोटो में लिख लिए। अब सोचिए, जो मैं बोल रहा हूं, जो मैं इंफॉर्मेशन दे रहा हूं, तो क्लासेज कराते समय बता सकता था ना। अब ऐसा आपको लग रहा है कि हो सकता है आज तैयारी वारी करके, अब इसी समय ज्ञान देने लगे कि इस रिंज जो है गुंज, मिंडल, रिस, वुर्म के समय इंटरग्लेशिएशन हुआ, इस समय होमोसेपियन सेपियंस में कौन कौन से रेस आए, ये सब ज्ञान, ये सब ये सब जो है ना, ये सब आउटर टॉपिक है। जब तैयारी हो जाती है तो क्वेश्चन सॉल्व करते समय, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करते समय कुछ नई नई बातें जानने को मिलती है तो उसको हम ऐड करते हैं, उसके लिए हम अटेंटिव रहते हैं। जैसे मैं अगर बोल रहा हूँ तो हम ध्यान से सुन रहे हैं, ये नहीं सोचना है कि मैं पहले से जानता हूँ या नहीं जानता हूँ, यह सोचना है कि पहले से अगर नहीं जानते तो ध्यान से सुन लो, कौन जानता है इनमें से कौन सा क्वेश्चन कब पूछा जाए। प्रीलिम से ही है, जो आप जानते हो आपका रिवीजन हो गया, जो नहीं जानते हो इंप्रूवमेंट हो गया, जानने को तो मिल गया। बस इतना ही फ्रेमवर्क, इसी फ्रेमवर्क में चलना है। ये सोचिएगा कि जित वो सभी फैक्ट या इंफॉर्मेशन या क्वेश्चन का आंसर आपके पास रहे तो ये नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है। लेकिन हाँ, आपको मौका मिला तो आपने क्या कहा कि भाई ये अब ये ये याद करने की बजाय आपने ऐसे टाइम बना दिया फ्रेमवर्क कि अब जियोलॉजिकल टाइम स्केल पर कोई भी अगर हमें इंफॉर्मेशन मिलेगा तो हम इसी में ऐड करेंगे, एक ही पेज में हमारा इंफॉर्मेशन ऐड होगा कि हैडियन है या ह्यूरोनियन है या क्रायोजेनियन है, प्लिस्टोसीन का है। उसके बाद बाकी से तो आप परिचित हैं, बाकी से आप परिचित हैं जो कैम्ब्रियन ऑर्डोविशियन, अगर ये जानते ही नहीं है तो पहले जियोलॉजिकल टाइम स्केल को तैयार कीजिए, उसका पहले कैलेंडर बनाइए, ठीक है। अब देखिए लिखा हुआ आधिकारिक रूप से नामित प्रमुख खनिज है, जानते होंगे इसका आंसर क्या होगा।
जबकि सोचिए प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस को देखते रहना है हमेशा। कुछ ना समझ में आए तो प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन उतार के देखिए, व्याख्या मत पढ़िए, किताबों को मत पढ़िए। तो प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन में ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देख रहे हैं 2020 में पूछा गया। अब ये क्वेश्चन 2020 में पूछा गया है, अभी के समय न्यूज में रेयर अर्थ एलिमेंट्स भी है, तो अगर ये क्वेश्चन आप देखे रहते हैं तो इसके बेसिस पे अब देखिए जो ये बेंटोनाइट है, ठीक है, इसे इसे ब्लीच क्ले भी कहते हैं। ये जो है प्रमुख जो मेजर मिनरल्स है, माइनर मिनरल्स हैं, और ब्लीच क्ले भी कहते हैं। और ये क्यों न्यूज में आया? क्योंकि इसका मैनुअल रूप से माइनिंग होता है, हम खुद से निकाल सकते हैं, क्ले है। बेंटोनाइट जो है इसको, इसका हम मतलब इसके खनन के लिए हमारे पास कोई तकनीक या मशीन नहीं होना है की ज़रूरत है। और इसका सबसे अधिक भंडार जो है यह गुजरात में, और गुजरात के भावनगर का अगर नाम सुने होंगे, और साथ में राजस्थान के बाड़मेर में। इस क्वेश्चन को देखकर, इस क्वेश्चन को देखकर हमें यह समझना है कि जितने भी मेजर मिनरल्स हैं उसके साथ साथ जो रेयर अर्थ एलिमेंट या माइनर मिनरल्स है जो अपने आप में यूनिक है, वो टाइम टू टाइम अगर हमें जानने को मिले तो उसे हम देखें। अब क्रोमाइट तो आप जानते हैं, कायनाइट और सिलिमेनाइट ये दोनों एल्युमिनियम सिलिकेट है। ये दोनों क्या है? अयस्क है, और है किसके? एल्युमिनियम सिलिकेट मिनरल्स के, जिसमें कायनाइट का सबसे अधिक भंडार झारखंड में है। बॉक्साइट जो है 90 टू 95 परसेंट जो है बॉक्साइट यहाँ से आपको मिल जाएगा। सिलिमेनाइट जो है ये भी एक प्रकार का अयस्क है एल्युमिनियम सिलिकेट का। तो इस ये क्या है, ये इसलिए यूनिक है क्योंकि जिस प्रकार डायमंड ट्रांसपेरेंट होता है वैसे ये भी डायमंड के जैसा दिखने में होता है। अब इस क्वेश्चन को देखिए, समझ कर क्या देखें कि प्रश्न पूछा है ज्योग्राफी में, लेकिन इसका इसके लिए क्या करना है, एक बार हमें मिनरल्स के और जो होते हैं अयस्क वगैरह उनके बारे में एक बार लास्ट मोमेंट में देखना है। क्वेश्चन सॉल्व करते हुए मिलता रहेगा कि चलो यार जो जो इंपॉर्टेंट मिनरल्स है ना, जब आप इकोनॉमिक सर्वे पढ़ेंगे वहां पर भी आएगा कुछ कुछ नाम, तो वहां पर ये सब आता है मेजर मिनरल्स माइनर मिनरल्स, तो वहां से हमें लिंक करना है। तो ऐस, इस ऐसा प्रश्न कौन सॉल्व कर सकता है? या तो जो जानता रहेगा, नहीं जानते तो छोड़कर आना पड़ेगा, क्योंकि इसका जवाब क्या है, ये नहीं है, बाकी चारों मेजर मिनरल्स हैं। इसका जवाब ये दो, तीन और चार है। तो अभी तक जितने भी क्वेश्चंस आपके सामने आए, ये सब जितने भी क्वेश्चंस हैं, ठीक है, ये सब जितने भी क्वेश्चंस हैं जियोमॉर्फोलॉजी में, आपको क्या लगा कि फैक्चुअल क्वेश्चंस, एक था बाल्टिक सागर, दूसरा फैक्चुअल क्वेश्चन ये मिनरल्स, और भी कोई फैक्चुअल क्वेश्चन था? वो तो बहुत बेसिक फैक्ट था। अगर इतना ही फैक्ट आप नहीं जान रहे हैं, इतना ही फैक्ट अगर आप नहीं जान रहे हैं तो अभी आपको थोड़ा सा टॉपिक को अच्छे से रिवाइज करना है, क्योंकि इंपॉर्टेंट वोल्केनिक माउंटेन जो है उसमें से था, जो रेयर जो एक्सेप्शनल क्वेश्चन थे वो हमने आपको बता दिए, ठीक है ना। और इधर देखिए, अब आपको तो जियोमॉर्फोलॉजी से स्ट्रैटेजी क्या आपको बनाना है, जियोमॉर्फोलॉजी से जो आपके प्रश्न हैं वो जियोमॉर्फोलॉजी के जो क्वेश्चंस होते हैं उनको सॉल्व करने के लिए कॉन्सेप्ट अगर आपका बना हुआ है तो एक मैप लेना है जिसमें अर्थक्वेक, वोल्केनिज्म, इन सबसे रिलेटेड जो भी डिस्ट्रीब्यूशन है प्लेट बाउंड्री के मैप में उसको अपडेट करते रहना है। दूसरा क्या है, टाइम के स्केल पर देखना है, जियोलॉजिकल टाइम स्केल की समझ होनी चाहिए। तीसरा मिनरोलॉजी, मिनरल सोर्सेस से इसका लिंक है, तो जो आपके सिलेबस में भूकंप, ज्वालामुखी प्रक्रिया, सुनामी जैसी भूभौतिकी घटनाएं हैं उन पर आपकी पकड़ होनी चाहिए। बेसिक में जो चैप्टर है वो तो है ही, और फैक्ट्स को तैयार करने का तरीका है। इस क्लाइमेटोलॉजी के क्वेश्चन, क्लाइमेटोलॉजी के क्वेश्चन अगर मैक्स 99% कॉन्सेप्ट बेस्ड होंगे, 99% कॉन्सेप्ट बेस्ड होंगे तो क्लाइमेटोलॉजी के क्वेश्चंस गलत नहीं होने चाहिए। पहली आपकी स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए कि जियोमॉर्फोलॉजी, क्लाइमेटोलॉजी और ओशनोग्राफी के अगर क्वेश्चन 10 आ रहे हैं तो आप 9 क्वेश्चन तक सही कर सकते हैं। शुरू में अगर आप 10 से 10 क्वेश्चन में से 5 या 6 कर रहे हैं तो अच्छी तैयारी चल रही है, लेकिन जो आपसे नहीं सॉल्व हो रहा है उसके बेसिस पे ऐसे अगर आप इम्प्रूव कर रहे हैं तो आप 9 तक पहुंच सकते हैं। मतलब physical Geography में आपका एक्यूरेसी 90% होना चाहिए और वो पॉसिबल है। उसके लिए पढ़ना कम, देखना, ऑब्जर्व करना ज़्यादा आवश्यक है। अब देखिए फटाफट ये कितना इजीली आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। अब कैसे आप सॉल्व किए हैं वो देख लीजिए। कौन सी एक उष्णकटिबंधीय सवाना प्रदेश जलवायु की मुख्य विशेषता है? तो वर्ष भर वर्षा दो जलवायु प्रदेश की है, एक विषुवत रेखीय है और एक ब्रिटिश तुल्य जलवायु प्रदेश की है। केवल शीतकाल में वर्षा भूमध्य सागरीय जलवायु प्रदेश में। अत्यंत अल्पकालिक शुष्क ऋतु, अत्यंत अल्पकालिक शुष्क ऋतु कहेंगे इस प्रकार का अत्यंत अल्पकालिक शुष्क ऋतु आपको सवाना तुल्य का नहीं होगा। और कहाँ पर है? निश्चित शुष्क। आसान प्रश्न।
अगर आप इसका आंसर जानते भी रहेंगे, एकदम रट ही लिए होंगे तो आप उसको टिक मार देंगे। अगर इसका ऑप्शन आगे के पीछे कर दिया तो हो सकता है आपसे गलत हो जाए। तो इसलिए सॉल्व करना है, जो क्लाइम जलवायु विज्ञान के क्वेश्चन को सॉल्व करना है, ये एकदम दिमाग में बैठा लीजिए कि जितने भी जलवायु विज्ञान के प्रश्न होंगे उनमें से अधिकांश सॉल्व करना है। जैसे देखिए, महाद्वीपों के अंतःस्थों का अंतःस्थों का वार्षिक ताप परिसर, annual range of temperature in the interior of the continents is high as compared to coastal areas. जवाब दीजिए, जो जानते होंगे ऐसे टिक मार देंगे, एक होगा। अब देखिए, इस क्वेश्चन को पढ़ते ही कहेंगे कि जो वार्षिक तापांतर होता है, जो वार्षिक तापांतर है, उस वार्षिक तापांतर का संबंध कहीं ना कहीं तट से दूरी से, विशिष्ट ऊष्मा से है। तो यहाँ पर भूमि और जल के बीच में जो तापीय अंतर होते हैं, यही एक मात्र कारण। अब लेकिन इसके पहले अगर हम ये रट लेंगे, हो सकता है अगली बार क्वेश्चन कर दें, कुछ और इसमें कारण जोड़ दें। तो महाद्वीपों और महासागरों के बीच में जो एल्टीट्यूड में अंतर होता है, ठीक है, वो एल्टीट्यूड में अंतर जो है वार्षिक तापांतर की बजाय सेम लैटिट्यूड में तापमान में अंतर का कारण होता है, तापांतर का कारण नहीं होता है। अंतःस्थलों में तेज पवनों की विद्यमानता, एक तो ये ध्यान रखिएगा कि आपको तैयारी करनी होगी इंग्लिश में, ठीक है, आपको तैयारी करनी होगी हिंदी और इंग्लिश में, क्योंकि कई वर्ड जो हैं यहाँ पर आपको हिंदी में आपको कंफ्यूज करेंगे। तो आपके लिए presence of strong winds in the interior. तो अब क्वेश्चन ये उठता है कि इंटीरियर में स्ट्रॉन्ग विंड्स, जो स्ट्रॉन्ग विंड्स है वो कब तेज हवाएं चलती हैं, जब लो प्रेशर बनता है। अब कहेंगे उससे क्या होगा, टेम्परेचर जो है अधिक या कम हो सकता है, डिफरेंस अंतर को निर्धारित करता है। तटों की अपेक्षा अंतस्थों में होने वाली भारी वर्षा, कोई लिंक नहीं है। देखिए इतना आसान प्रश्न है। लेकिन यहाँ आप चूंकि इस क्वेश्चन को सॉल्व किए होंगे या आप इस समय कोई प्रेशर में नहीं है, इसलिए इस क्वेश्चन को आप हो सकता है एक मार दें ऐसे। मैं तो तब मानता ना जब आप मेरे आने के पहले पच्चीस क्वेश्चन को टिक करके अपना स्कोर निकाल के रखे रहते हैं, ठीक है। चलिए कुछ क्वेश्चन यहाँ देख लीजिए, फटाफट बताइए। अब समझिए, अब मैं क्वेश्चन चेंज कर रहा हूं। दिन और रात्रि समय के विस्तार में विभिन्नता, दिन और रात के समय में जो अंतर होता है उसका कारण पृथ्वी का अपने अक्ष पर घूर्णन।
ये दिन और रात की समय अवधि को दिखाता है कि सूर्योदय कब होगा, सूर्यास्त कब होगा। डिफरेंस का इससे लिंक, पृथ्वी का सूर्य के चारों ओर दीर्घवृत्तीय रीति में परिक्रमण, ये ऋतु परिवर्तन का कारण है। ये किसके कारण है? पृथ्वी अपने अक्ष पर दीर्घवृत्ताकार मार्ग में जो परिक्रमण करती है वो ऋतु परिवर्तन का, लेकिन उसके स्थान की अक्षांश स्थिति तापमान में परिवर्तन का कारण है। और पृथ्वी का अपने एक्सिस पर झुकाव और उसके साथ परिक्रमण जो है दिन और रात अलग अलग ऋतुओं में दिन रात में परिवर्तन का कारण है। तो यहाँ क्या समझना है कि इसका जवाब आप जानते हैं, ये एक पहलू हुआ, और इस क्वेश्चन को देखकर हर ऑप्शन को लेकर आप समझ पा रहे हैं कि नहीं, ये दूसरा पहलू है। तो हर ऑप्शन को लेकर अगर आप समझ पा रहे हैं तो तब तो कहेंगे कि हम हर एक ऑप्शन की समझ रखते हैं। और यहाँ पर पृथ्वी का अपने एक्सिस पर झुकाव, अगर पृथ्वी अपने एक्सिस पर झुकी हुई नहीं होती तो सभी अक्षांशों पर दिन और रात की समयावधि एक होती, और पृथ्वी अपने एक्सिस पर झुके होने के साथ जो चारों तरफ परिक्रमण कर रही है उससे ऋतु परिवर्तन के साथ दिन और रात की अवधि में अंतर होता। ठीक है, अब सोचिए इस मौसम विज्ञान के लिए सिर्फ एक ही मैप को बार बार इसी को अपडेट करते रहना है। मौसम विज्ञान में सिर्फ यह जो एक ऐसा फिगर बना लेना है और इसी में आपको अपडेट करना है कि कैसे परिक्रमण होता है। जैसे आपसे पूछेगा विंटर सोल्स्टिस, ठीक है, तो विंटर सोल्स्टिस की अगर हम बात करें तो विंटर सोल्स्टिस का डेट क्या होगा? 20 होगा, 21 होगा, 22 होगा, 23 होगा, 24 दिसंबर क्या होगा? यहाँ 21 तो खुद ही लिखा हुआ है, तो आप जान रहे हैं 22, यहाँ लिखा हुआ है 21, तो बोलेंगे विंटर सोल्स्टिस का कोई एक फिक्स डेट नहीं होता है, यही स्टेटमेंट बना देगा। अप्रोच समझिए, और उसमें आप बोल रहे हैं 22, यहाँ लिखा हुआ 21, तो बोलेंगे इनमें से रेयर कौन सा होगा, तो कहेंगे 20 23 हो सकता है, जो आपको जानने को नहीं मिल रहा है। तो सबसे एक बार नाइनटीन उन्नीस सौ तीन में 23 दिसंबर को भी विंटर सोल्स्टिस हुआ था।
तो मान लीजिए कि आप रट लिए, क्यों मैंने बोला रटना मना है, आप रट लिए, वहां लिखा लिख देगा कि विंटर सोलिस्टिस का एक निश्चित दिन होता है, तो आप सही मान लेंगे, गलत हो जाएगा, ठीक है ना। अब ये डायग्राम पर आधारित आपकी पकड़ है तो आप बहुत सारे क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। चलिए मैं अब आगे बढ़ रहा हूं क्योंकि अब आगे आपको क्वेश्चन देने का समय है। कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का आपको प्रीवियस ईयर जो क्वेश्चंस है अब इसमें जल्दी फटाफट जवाब दीजिए। ये ऐसे प्रश्न है कि ऐसे इस प्रकार के क्वेश्चन आपसे गलत नहीं होने चाहिए, आ चुके हैं, क्वेश्चन आउट है, और ये आपको आने वाले जो डिस्कशन है उसके लिए मैं पहले से तैयार कर दे रहा हूँ कि अब आप गेस कर लेंगे, अच्छा अगली बार प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन हमें सॉल्व करके आना है इन्वायरमेंट का। अब अगली बार क्या होगा तो सरप्राइज रहेगा ना, क्या होगा सी, मतलब ये होगा एक और तीन, उपयुक्त में से कोई भी तड़ित उत्पादित नहीं करता है, क्योंकि थंडरस्टॉर्म के लिए, थंडरस्टॉर्म के लिए वायु का प्रसार और संकुचन होना आवश्यक है। जब प्रसार संकुचन होता है, फैलाव संकुचन होता है, एक्सपेंशन और कॉन्ट्रैक्शन होता है, तब थंडरस्टॉर्म हो सकता है। तो ये तीसरा स्टेटमेंट कब होता है, जब लिखा रहता है हवा जल ऊपर की ओर तीव्र चलन से वायु का प्रसार और संकुचन होता है, तो ये सही हो जाता है। ये होता कब, जब वर्षा पर्वतों से जाकर टकरा जाते हैं। यह तड़ित से जो वर्षा मेघों को पृथक करती है, बल्कि इसकी जगह होता है तड़ित के कारण जब फैलाव और संकुचन होता है, तड़ित के कारण जब फैलाव और संकुचन होता है तो उसे, तब उसे थंडरस्टॉर्म हो सकता है। तीन कारण है। लाइटनिंग के कारण, जब लाइटनिंग होगा तो लाइटनिंग होने से अगर फैलाव संकुचन होगा तो भी थंडरस्टॉर्म हो सकता है। अगर बादल जाकर तेजी से पर्वतों से टकराएंगे तो भी गर्जन हो सकती है। और दूसरा, जब हवा ऊपर जाएगी और उसके वो उसमें फैलाव संकुचन होगा तो थंडरस्टॉर्म हो सकता है। ये भी आवश्यक नहीं है कि जब लाइटनिंग हो तो थंडरस्टॉर्म हो ही, और ये भी नहीं संभव, ये भी आवश्यक नहीं कि जब थंडरस्टॉर्म हो तो लाइटनिंग हो ही, ठीक है ना। तो अब सोचिए, अब आपको मैंने टॉपिक दे दिया, क्या दिया topic? Thunderstorm is produced by. मान लीजिए आप, आपने क्वेश्चन देखा तो आपको टॉपिक मिला ना, और टॉपिक मिला, इसको नहीं जानते हैं तो पढ़िए, ये सब आसान प्रश्न है। कौन सा होगा? मॉनसून, क्योंकि ऋतु परिवर्तन के साथ मानसूनी पवन की दिशा में परिवर्तन होता है ना। ये बताइए, भूमध्य सागरीय जलवायु का संबंध है वायु दाब की पेटियों के विस्थापन से, प्रेशर बेल्ट के शिफ्टिंग से। यहाँ विंड का रिवर्सल नहीं होता, हवाओं का, हवाएं जो है वो अलग चलने लगती है, ट्रांजिशन जोन है। ठीक है, इतने लंबे क्वेश्चंस में तो आप जानते होंगे इसका। तो चलिए अब, अब आपको एक लास्ट, एक लास्ट क्वेश्चन में भी है ना। चलिए अब, अब ये क्वेश्चन को इस क्वेश्चन से इस क्वेश्चन पे ले चलते हैं आपको। उस कटिबंधीय अक्षांशों में दक्षिणी अटलांटिक और दक्षिणी पूर्वी प्रशांत क्षेत्रों में चक्रवात उत्पन्न नहीं होता है। जो जानता रहेगा वो तुरंत टिक मार देगा, जिसको आंसर पता होगा, लेकिन उससे पूछ दिया जाएगा, उसको कारण पता होना चाहिए। तो समुद्र पृष्ठों के तापमान निम्न कहाँ होंगे? उच्च मध्य अक्षांश या उच्च अक्षांश में होंगे ना। यहाँ मध्य उच्च अक्षांश की बात कहाँ कर रहा है? और सिर्फ ये रहता, ठीक है, तो यह, यह रहता तो आप कहते हैं ये करेक्ट है। अब देखिए इस प्रकार के क्वेश्चन का जवाब देने के लिए ऐसे मैप लीजिए। सबसे पहले एक फ्रेमवर्क बनाइए कि ट्रॉपिकल साइक्लोन से प्रभावित क्षेत्र कौन कौन से हैं। यहाँ कह रहा है कि यहाँ यही, यहीं से क्वेश्चन बनाया गया है। यहाँ कह रहा है यहाँ साइक्लोन क्यों नहीं आता है, क्योंकि यहाँ ठंडी जलधारा का प्रभाव है। लेकिन सिर्फ ये रहता तो तापमान निम्न होते हैं। अगर इक्वेटर के आसपास का क्षेत्र रहता तो कोरियोलिस बल कारण होता है। लेकिन यहाँ साथ में देख रहे हैं ऐसे क्वेश्चन देखिए, rare in the South Atlantic, ये क्वेश्चन बना हुआ है। यहाँ क्यों नहीं है? क्योंकि यहाँ पर इस जगह पे आईटीसीजेड का फॉर्मेशन नहीं होता है। और आईटीजेड का फॉर्मेशन क्यों नहीं होता है? यहाँ जेट स्ट्रीम का प्रभाव रहता है। ऑप्शन चेंज कर देगा तो यहाँ पर इंपॉर्टेंट क्या है कि दो तीन बातें इंपॉर्टेंट हो गए ना, कि जेट स्ट्रीम, चक्रवात, ट्रॉपिकल साइक्लोन, आईटीसीजेड, इनमें क्या लिंक है, अगर ये आप जानते रहेंगे तो ठीक है। तो सोचिए आज के समय में, अभी के समय में टर्म आ गया कि मान लीजिए कि एक ही देशांतर पर ऐसे दो साइक्लोन बन गया, twin cyclone, twin cyclone word आया ना कि एक ही जोन में एक ही देशांतरीय क्षेत्र में दो साइक्लोन बन गया, एक, एक उत्तरी में बन गया, एक दक्षिणी में बन गया, ट्विन साइक्लोन, ऐसा वर्ड आ गया। फ्यूजीवारा इफेक्ट, तो एक साइक्लोन के चारों तरफ दूसरा साइक्लोन घूमने लगे। और अभी किस समय बॉम्ब साइक्लोन है वो तो आप जानते ही होंगे, जानते हैं ना उसके बारे में, ठीक है। आप ये सोचिए, ये प्रश्न है 2019 में पूछा है ना, 2021 का क्वेश्चन देखिएगा, क्लाउड पर आधारित प्रश्न है और इसका जवाब देखिए क्या होगा। पृथ्वी के विकिरण को बादल वापस परावर्तित कर देते हैं, जिससे सतह का तापमान अधिक रहता है, इसलिए ओस के बूंद। इसी पर क्वेश्चन है। इस बार क्वेश्चन यूपीएससी ने पूछा, उसमें लिखा था कि बादल जो होते हैं सतह से निकलने वाले विकिरण को एब्जॉर्ब कर लेते हैं, परावर्तित करने के बजाय एब्जॉर्ब। वो स्टेटमेंट गलत हो गया था, यहीं से क्वेश्चन बनाया गया स्टेटमेंट से, ठीक है। तो चलिए, कुछ आपको हमने क्वेश्चंस जो दिए हैं उस क्वेश्चन से, जैसे देख रहे हैं ये, ये क्वेश्चन है, इस तरह का लैंग्वेज होगा, ठीक है ना। चलिए अब आप लोग उस लेवल पे आ गए जहां से आप क्वेश्चन को सॉल्व कर पा रहे हैं। अब आप कहेंगे कि प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस को हमने क्यों दिया, उसके पीछे दो कारण थे। नंबर वन कारण कि आपको क्वेश्चन मिलते ही आपको फटाफट टिक मारना चाहिए था और जितने क्वेश्चन थे उस क्वेश्चन को सॉल्व करके अपना स्कोर देखना चाहिए था। अगर आपने ये नहीं किया तो आप अभी भी इस प्रीलिम्स एग्जामिनेशन के प्रति सिंसियर नहीं हुए मेरे अकॉर्डिंग, क्योंकि आप आए ही इस क्रम से। दूसरा, मैंने आपको कहा 120 मिनट में 100 क्वेश्चंस के लिए आपको सॉल्व करना है तो 120 मिनट अटेंटिव रहिएगा। अगर आप क्लास में यहाँ बैठे हैं, नीचे बैठे हैं, प्रयागराज में हैं या लाइव पे बैठे हुए कहीं पर हैं, कभी ऑनलाइन कर रहे हैं और उसमें अगर आप अंदर बाहर कर रहे हैं तो ऑल द बेस्ट। जब आप एग्जाम देने जाएंगे तो मैं बोलूँगा ना ऑल द बेस्ट ही कहेंगे ना, बोलेंगे सर इस बार परीक्षा देने जाए, बोलेंगे बढ़िया ऑल द बेस्ट, ठीक है ना। तो अब जो है आप लोगों को जो क्वेश्चन डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है उसको तो कम से कम यह मानकर सॉल्व कीजिएगा कि आपको 25 क्वेश्चन यूपीएससी के एग्जामिनेशन हॉल में दिए जा रहे हैं। उसके आगे ये ध्यान रखिएगा कि जो प्रश्न आपसे बन जा रहे हैं उसके आगे टिक मारिएगा, जिसको लेकर आप कंफ्यूज्ड हो रहे हैं उसके आगे टिक मारिएगा, और जो आपसे नहीं बन रहे हैं, और 25 क्वेश्चन के बाद आप नेट देख लीजिएगा कि आपका क्या स्कोर है पहले।
आंसर तो मिलेगा नहीं आपको अभी। जब आप उसको अभी सॉल्व कर लेंगे तो मैं सिर्फ आपको आंसर बताऊंगा, सिर्फ अभी आंसर बताऊंगा, और आपको नेक्स्ट जो है डिस्कशन में शामिल होने के पहले बोलूँगा कि आप जितना उसमें खाली समय पे अनुसंधान कर सकते हैं कर लीजिए, लेकिन हर एक क्वेश्चन पर, हर एक क्वेश्चन पे अगर आप 10 मिनट से ज़्यादा, 5 से 10 मिनट से ज़्यादा समय दे रहे हैं तो टाइम वेस्ट करें इंप्रूवमेंट के लिए, अगर आपका पढ़ा हुआ टॉपिक है तो। और वैसा करके अगर आप एक बार उसे रिवाइज कर ले रहे हैं तो जब नेक्स्ट टाइम मिलेंगे तो मैं सेम क्वेश्चन रखूँगा, आंसर तो बताऊंगा नहीं, और फिर उसके बाद आपको उसी क्वेश्चन के बेसिस पे अगर मैं रिवीजन और इम्प्रूवमेंट कराऊंगा तो देखिए कि आप जहां तक मैं बोल रहा हूं जैसे वहां तक आप सोच पा रहे हैं कि नहीं। और उस समय आपके सामने इन्वायरमेंट भी रहेगा, इन्वायरमेंट का सेक्शन भी रहेगा ना। तो इन लोगों को क्वेश्चन पेपर डिस्ट्रीब्यूट कीजिए। आज क्वेश्चन इसे आप लोग क्वेश्चन ही सॉल्व करने आओगे ना, टेस्ट लेने, और क्वेश्चन पेपर, क्वेश्चन पेपर एक बार डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, उसके बाद जो आएंगे उनको क्वेश्चन पेपर नहीं दीजिएगा। और जब तक क्वेश्चन पेपर, क्वेश्चन पेपर डिस्ट्रीब्यूट हो जाए, आप सॉल्व करने लगे, उतने देर तक जो है ना दूसरे को डिस्टर्ब भी मत कीजिएगा। और सभी को डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा तो मैं खुद ही बोलूँगा, तभी ओपन कीजिएगा, अभी मत देखिए, पेपर सील्ड है। ये पेपर आया तो देखने लगे, वो पेपर आया तो ऐसे राइटिंग बोर्ड में लगा के आराम से तो बैठे हुए थे। यूपीएससी के क्वेश्चन को मैं तो आ रहा था, वो देखा, उसके बेसिस पे बता सकता हूँ ना। जो प्रश्न आपके सामने आए अभी उसको जब मैं बोलूँगा ओपन करने के लिए तब ओपन कीजिएगा, ठीक है ना। और जैसे बोलूँगा, और यहाँ टाइम टाइमर वगैरह कुछ है ना, जब मैं स्टार्ट बोलूँगा तो स्टार्ट कीजिएगा, और 25 मिनट का टाइमर लगा रहेगा, और अपने आप से चुपके से देख लीजिएगा तो ऊपर से सूर्य भगवान से जो है ना इधर से लघु तरंग विकिरण आ रहा है, ऊपर से श्राप पड़ेगा ना ऐसा कि फिर बोलेंगे बोले कि सर सर उस समय चोरी किए थे लेकिन एग्जामिनेशन हॉल में गड़बड़ हो गया। सबसे इम्पॉर्टेंट और सबसे जो आपके लिए जो आपको समझना है वो आपको अपना मैनेजमेंट करना है। आप इस तरह के जो एग्जाम्स होते हैं उनको कैजुअली लेते हैं, जब यूपीएससी का पेपर आता है तो रात की नींद गायब हो जाती है, रात की जो नींदें वो गायब हो जाएंगी, बोलेंगे पेपर आ गया पेपर आ गया, उस समय प्रेशर अभी लीजिए ना कि आप यूपीएससी का पेपर सॉल्व कर रहे हैं। देखिए सभी क्वेश्चन देख रहे हैं, क्वेश्चन ऐसे बहुत ही आसान प्रश्न है, क्वेश्चन ज़्यादा कठिन नहीं होगा, आसान होगा। एक साथ दो पेपर नहीं रखिएगा, नहीं दो बार अटेम्प्ट देना पड़ सकता है।
हो सकता है ना खुद के लिए तो ले ही रहे हैं एक और अपने मित्र के लिए भी लेकर जा रहे हैं। कुछ मित्र होंगे ना जो बोलेंगे अरे मैं क्या जाऊंगा, तुम लेते आना, मैं यहीं सॉल्व कर दूंगा, और फिर वहाँ रूम में बैठ के आपको इसका व्याख्या करेंगे, ठीक है ना। तो पहले ही बोले ना कि बाबू रहिएगा हमेशा, बाबा मत बनिएगा, ठीक है। अब सभी को डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा तो बता दीजिएगा, डिस्ट्रीब्यूट हो चुका है तो इसका देखिए मैं टाइम कितना हुआ, पच्चीस, एक मिनट और आपको समय दे दे रहे हैं, और छब्बीस जैसे होगा ऑन कर दीजिएगा, कर दीजिए, हाँ स्टार्ट कीजिए, अब सॉल्व करना स्टार्ट कर दीजिए। देखिए अभी आप लोग 25 मिनट तक जो टेस्ट दिए उसमें मैं आपको क्लियर कर दूं कि 25 मिनट समय पूरा होने के पहले आपका पेपर कंप्लीट हो गया, तो इसका मतलब नहीं एग्जाम ओवर हो गया, अब रंगारंग कार्यक्रम शुरू कर दिया जाए। 25 मिनट के पहले भी अगर आपने क्वेश्चन सॉल्व कर लिया, आपसे पाँच सॉल्व हो या दस सॉल्व हो, आपको सबसे पहले क्या करना चाहिए था कि जैसे क्वेश्चन पूरा हुआ तो आप काउंट करते और 25 क्वेश्चन में से देखते कि कितने क्वेश्चन, पाँच, दो ही क्वेश्चन आपसे बने। आप लिखते हैं कि 25 में से दो ही बने। आप कितने को पढ़कर लगा कि पढ़ तो रहे हैं, कंफ्यूज हो रहे हैं, वो लिखते हैं कितने आपसे नहीं बने। मैं बार बार आपको बोलूँगा कि अगर आप चाहते हैं कि यूपीएससी का जो क्वालिफाइंग राउंड है उससे आप बाहर ना हो, तो उसके लिए पहले आपको डिसिप्लिन होना पड़ेगा। ये जो आपको PGP personal guidance programme start किया गया, इसलिए नहीं किया गया है कि कोई हम लोग के पास कोई जादुई छड़ी है कि क्वेश्चन ऐसा निकालेंगे और दे देंगे वही भिड़ जाएगा, और आप जाकर बाहर जो है इस पर डिस्कशन करें, लोग बाकी लोग जो हैं कि ऐसे प्रश्न आते हैं या नहीं आते हैं, ये सारा मेंटल गेम है। तो क्वेश्चन जो आपके सामने था, अब आपको देख लेना है कि मैं बहुत लोगों को ऑब्जर्व कर रहा था, आते नीचे भी गया कि क्वेश्चंस आपसे नहीं बन रहे हैं, तो इसको एक्सेप्ट क्यों नहीं कर रहे हैं, काट दीजिए कि नहीं आ रहे, उसको कंजूसी क्यों करते हैं, ऐसे घेर रहे हैं धीरे से, हाईलाइटेड रहे कि दूर से ही दिखाई दे दे पेपर में कि ये प्रश्न आपसे बन गए, ये प्रश्न आपसे नहीं बने, और इस प्रश्न को लेकर आप कंफ्यूज कर गए, और फिर नीचे लिखिए अपना रिपोर्ट कार्ड बनाइए।
ये आपको, ये पहला आपको करना चाहिए, सबसे पहला काम यही है, ठीक है। दूसरी बात है कि अगर 25 मिनट्स के लिए आपका पेपर टाइम दिया गया तो 25 मिनट के बाद भी 25 मिनट तक आपका पेपर 20 मिनट में हो जा रहा है, 15 मिनट में, तो आप, आप आपके कारण आप बाहर अंदर बाहर करेंगे तो दूसरे को भी डिस्टर्बेंस हो सकता है। तो ये सोच कर एंटर कीजिए एग्जामिनेशन हॉल में कि बाहर निकलने की आवश्यकता ना पड़े, ठीक है ना। अब यहाँ से जो डिस्कस, मैं डिस्कस नहीं कर रहा हूँ, सिर्फ आपको आज जो प्रश्न आपसे पूछे गए हैं उनको जो है आपके सामने रखकर मैं बता रहा हूँ कि 25 मिनट में, अब 25 मिनट जो होगा, 25 मिनट टाइमर अगर मैं लगाऊं तो 25 मिनट मुझे भी मिलेगा ना सॉल्व करने के लिए। तो उसमें सोचते समझते हुए हम कितना क्वेश्चन सॉल्व कर पा रहे हैं उस पर फोकस करना है। तो आज के जो अभी पार्ट है उसमें हम लोग इस 25 क्वेश्चन को देखेंगे कि कैसे सॉल्व किया जा सकता है। और नेक्स्ट टाइम जब मिलेंगे तब तक आपके पास समय है कि उस 25 क्वेश्चन के बेसिस पे आप आगे अपनी तैयारी की स्ट्रैटेजी बना लीजिए। बहुत ज़्यादा दुनिया भर की चीज़ों को पढ़ने से सिलेक्शन नहीं होता है, क्योंकि बहुत बेसिक बेसिक क्वेश्चंस में जो लोगों को देख रहा था कि बेसिक बेसिक चीज़ों को आप गलत कर रहे हैं, सोच नहीं पा रहे हैं। जब ये बताइए जो प्रश्न पूछे गए हैं, कोई ऐसा कोई अजूबा क्वेश्चन तो खोज के नहीं लाया गया। 25 में से हो सकता है 4-5 ऐसे क्वेश्चन होंगे जो फैक्चुअल टाइप के होंगे, बाकी सब तो पढ़े हुए टॉपिक से ही जुड़े हुए संबंधित होंगे ना। ऐसा नहीं होगा कोई अलग सा कोई क्वेश्चन आपसे पूछ लिया गया। और सेम पैटर्न पर क्वेश्चन बना है जिस प्रकार से यूपीएससी आपसे प्रश्न करती है। दोनों क्वेश्चन पेपर साथ में हैं, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस और अभी जो क्वेश्चंस मिले हैं दोनों का, दोनों ही सेम तालमेल पर, सेम फॉर्मेट पर है, सेम टॉपिक पर है। तो क्वेश्चंस बहुत आसान बना देना या क्वेश्चन बहुत कठिन बना देना, और कठिन बना के आपको रियलाइज कराना कि देखिए इस प्रकार से यूपीएससी की तैयारी होती है, फिर अनावश्यक तथ्यों पे आप लग जाइए, फिर पढ़ने में लग जाइए, वैसा नहीं है। और यही समझना है आपको, यही समझना है कि एक बार आपको दोनों ऑप्शन दिया गया, आप ये नहीं कंप्लेन कर सकते हैं कि सर क्या करें, आप लोग से कनेक्ट हो तब ना पता तो चले कहाँ हम गड़बड़ कर रहे हो, तो आपको ऑप्शन दिया गया ना कनेक्ट होने का कि पर्सनली आकर मिल लीजिए। तो इसमें जो अभी वैसे लोग जिनका, जिनकी तैयारी नहीं हुई है, जो ये पढ़े ही नहीं है, तो जो आप जिस विषय को पढ़े ही नहीं है, जिस टॉपिक को पढ़े नहीं है, वो प्रश्न आपसे नहीं बन रहे तो कोई तनाव दबाव की बात एकदम नहीं है। लेकिन उन लोगों को अभी सोचना होगा जो आप में से ऐसे लोग हों जो इस सेक्शन को पढ़ चुके हों, जो इसकी तैयारी कर चुके हों और करने के बाद अभी यहाँ बैठे हों, जो ये एक्सक्यूज नहीं दे सकते हैं कि सर अभी हमने इस टॉपिक को नहीं पढ़ा है। तो चलिए देखिए क्वेश्चंस को, अब ध्यान से अलर्ट रहिएगा, दाएं बाएं मत कीजिएगा।
देखिए इनमें हमें करेक्ट स्टेटमेंट को पहचानना है। दक्षिणी गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन दिसंबर माह के दूसरे पखवाड़े में होता है। ये यही लैंग्वेज यूपीएससी ने पिछली बार पूछा, इसलिए इसको इसको क्या कर दिया गया, longest day in the southern hemisphere occurs in the second half of December, यानी विंटर सॉलिसिस के समय जब हमारे यहाँ हमारे यहाँ ठंड का मौसम होता है तो दक्षिणी गोलार्ध में गर्मी का मौसम होता है। तो इसका मतलब जब हमारे यहाँ विंटर सॉलिसिस के समय लॉन्गेस्ट नाइट होता है, सबसे लंबी रात होती है, उसके बाद रात की अवधि क्या होती है, कम होती जाती है। तो ये स्टेटमेंट क्या होगा, दक्षिणी गोलार्ध के लिए तो सही है, ठीक है। शीत अयनांत के समय उत्तरी गोलार्ध में सबसे लंबा दिन और सबसे लंबी रात होती है, तो कहेंगे ये तो शीत अयनांत के समय नहीं, ये ग्रीष्म अयनांत के समय हो गया, स्टेटमेंट गलत है, ठीक है। अब यहाँ दूसरा दूसरा दूसरे स्टेटमेंट को आपने क्रॉस किया और जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है उसमें तीनों में दूसरा दूसरा दिया हुआ है स्टेटमेंट, तो आप पहला और तीसरे से आप इस करेक्ट आंसर पे आ गए। उसके बाद आप जब रिवाइज कीजिए तो सोचिएगा भूमध्य रेखा पर क्या होता है नहीं होता है, ठीक है ना। दूसरे क्वेश्चन में देखिए, भूचुंबक का अधिकांश भाग पृथ्वी के आंतरिक भाग में विकसित होता है, अभी मैं डिस्कस कर रहा था, सही है। पृथ्वी की चुंबकीय विषुवत रेखा भारत में थुम्बा से गुजरती है, तो चुंबकीय विषुवत रेखा भारत से गुजरती है, अभी जैसे मान लीजिए तो कहेंगे ये भी सही है। बाह्य चुंबकीय क्षेत्र की रचना में महत्वपूर्ण बाह्य अलन पेटियां यानी वैन एलन बेल्ट्स, ठीक है। तो वॉन एलन बेल्ट जो है ये जो मैग्नेटोस्फीयर बनता है, जो उत्तरी और दक्षिणी ध्रुव के ऊपर जो चुंबकीय क्षेत्र का विकास होता है उसे Van Allen radiation, Van Allen उसे बेल्ट भी कहते हैं। तो उस मैग्नेटोस्फीयर को उस मैग्नेटोस्फीयर को वैन एलन बेल्ट भी कहते हैं। मान लीजिए कि आपने, अगर आप इस टॉपिक को पहले पढ़े नहीं है, पढ़े नहीं है, आप इन दोनों के बारे में नहीं सोच पा रहे हैं, ठीक है, क्योंकि ती, तीसरा जो है ये तीनों में ये स्टेटमेंट दिया गया, तो ऐसे में इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट नहीं कीजिए, स्किप कीजिए। हाँ, आपको लग रहा है कि कहीं ना कहीं पढ़ें, आप गेस करना चाहते हैं तो आप कर, कर सकते हैं। तो इसमें क्या हो गया, पहला, दूसरा और तीसरा तीनों ही सही है। तो जैसे अभी हमने एक फ्रेमवर्क बताया, आपका ऐसा फ्रेमवर्क बना रहेगा तो आप जाएंगे बोले अच्छा ये भी एक बार पढ़ लेते हैं, magnetosphere, aurora borealis, aurora australis, north light, south light, ion ion मंडल में, तो उसमें एक नया वर्ड ऐड कर दिया, ठीक है। अब देखिए प्राइमरी रॉक्स के संदर्भ में हमें स्टेटमेंट को पहचानना है कौन सा करेक्ट है, यानी इग्नियस रॉक्स के बारे में। फेल्सपार और पायरोक्सिन, एंडेसाइट, गैब्रो और बसाल्ट की प्रमुख खनिज है। अगर ये पढ़े होंगे तो जवाब दे पाएंगे, क्योंकि अब फेल्सपार, फेल्सपार जो है सिलिकेट मिनरल्स होते हैं, सिलिकेट मिनरल्स को फेल्सपार भी कहते हैं, और क्रस्ट में जो 50% से अधिक फेल्सपार होता है, अगर क्रस्ट में जो खनिज तत्व होते हैं उनमें फेल्सपार की मात्रा सबसे अधिक होती है और यह एक प्रकार का सिलिकेट मिनरल्स है, तो कहेंगे कि जो ये एंडेसाइट है ये आपको क्रस्ट में ही मिलेगा, गैब्रो जो है क्रस्ट में मिलेगा, बेसाल्ट भी क्रस्ट में मिलेगा, एंडे गैब्रो और बेसाल्ट लोअर क्रस्ट में मिलेगा और एंडेसाइट उसके संक्रमण क्षेत्र में मिलेगा, कहेंगे ये सही है। फेल्सपार एक प्रकार का शैल निर्माणकारी सिलिकेट खनिज है, सही है। उसके बाद प्राथमिक शैलों में आकस्मिक शीतलता के कारण छोटे एवं चिकने कण बनते हैं, तो जब आग्नेय जल्दी ठंडा होता है तो रवे का आकार छोटा होता है। इतना मैं क्लास में बताता था कि, कि रेट ऑफ कूलिंग का साइज ऑफ क्रिस्टल से, तो कहेंगे ये स्टेटमेंट सही है। अब सोचिए तीसरा सही भी होता है, आप जानते भी रहते हैं, तो पहला तीसरा तीन जगह पे, इसके लिए इस टॉपिक की समझ होगी तभी अटेम्प्ट कर पाएंगे। अगर मान लीजिए आपसे सॉल्व नहीं हो रहा है तो कोई टेंशन की बात नहीं है, क्योंकि अगर आपने फेल्सपार, पायरोक्सिन, ओलिविन, ये तीन प्रकार के मिनरल्स होते हैं, तो फेल्सपार, पायरोक्सिन, तो पायरोक्सिन और जो ओलिविन होता है, अपर मेंटल में पायरोक्सिन और ओलिविन का की मात्रा अधिक होती है। तो जज करते रहिए ना कि अच्छा ये हम नहीं पढ़े हैं, नहीं पढ़े हैं तो कोई बात नहीं, इसको क्रॉस करेंगे, आगे बढ़ेंगे। हाँ, लेकिन अगर ये स्टेटमेंट पढ़े हैं, इसको पढ़ने के बाद भी अगर आप इसको टिक नहीं कर रहे हैं कि करेक्ट स्टेटमेंट है, तो फिर जो पढ़े हैं वो भी तो काम में नहीं आया, ठीक है ना। ये आपको जज करना है। ये देखिए पिरोटिन, पिरोटिन जो है कच्छ की खाड़ी में एक प्रकार का कोरल आइलैंड है गुजरात में। पिरोटिन एक ऐसा कोरल आइलैंड है जो आपको समुद्र की सतह के ऊपर भी कोरल दिखाई देता है, तो ये कोरल आइलैंड ये सही है। मेडागास्कर, मेडागास्कर एक महाद्वीपीय द्वीप है, ये भी सही है। तिस्ता दा कुन्हा, अभी हमने वर्ड भी यूज किया था सर, ये एक प्रकार का रिमोट वोल्केनिक आइलैंड है, ये वोल्केनिक क्लस्टर का एग्जाम्पल है, यह भी सही है। ग्रेट एंटलिस ज्वालामुखी द्वीप का एग्जाम्पल नहीं है, बल्कि ग्रेट एंटलिस जो एक पर्वत का वह भाग है जो समुद्र की सतह के ऊपर नजर आता है, तो ये गलत है। लेकिन इस क्वेश्चन का आंसर देने के लिए अगर आप ये और ये जान रहे हैं ये भी जान रहे हैं तो इसके बारे में भी जानकारी होनी चाहिए। तो मान लीजिए ये एक तरह से कैसे क्वेश्चन हो गया कि जब आप coral island, types of island को मैप में क्या करेंगे, मार्क कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, तीन युग में सही है। ये प्रश्न गलत नहीं होना चाहिए आपसे, ये कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चन है। यूरेशियन प्लेट के नीचे फिलीपींस प्लेट का क्षेपण के कारण रियूक्यू गर्त का निर्माण हुआ है। तो फिलीपींस प्लेट जो है यूरेशियन प्लेट के नीचे सबडक्ट हुई है, इसे ही रियूक्यू गर्त बना है, ये सही है। टोंगा गर्त पृथ्वी का दूसरा सबसे गहरा बिंदु है, सही है। मैरियाना गर्त के बाद दक्षिण प्रशांत महासागर के पश्चिमी भाग में टोंगा गर्त, ये सही है। आए दिन ये टोंगा के बारे में न्यूज भी रहता है। पेरू चिली गर्त का निर्माण प्रशांत और दक्षिणी अमेरिकी प्लेट के सीमांत पर हुआ है, गलत है। नाजका प्लेट यहाँ पर है, हाँ तो लेकिन यहाँ पर देखिए पेरू चिली गर्त का निर्माण जो है, जब पीटी है, क्वेश्चन है, ऑप्शन है, तो ध्यान रखिएगा कि नाजका प्लेट का सबडक्शन लिखा हुआ है प्रशांत और अमे, दक्षिणी अमेरिकी प्लेट के सीमांत पर हुआ है, प्रशांत महासागर की प्लेट के सीमांत पर नहीं हुआ है, बल्कि नाजका प्लेट के। तो ये स्टेटमेंट क्या है, गलत है। गर्त का महासागरीय भाग सामान्य ढाल वाला होता है और महाद्वीपीय भाग तीव्र ढाल वाला होता है। कम से कम ये स्टेटमेंट आपका सही होना चाहिए, कम से कम यह स्टेटमेंट आपका सही होना चाहिए, ठीक है। तो इनमें से अगर आप देखें तो एक, दो और चार, यानी सी है। ध्यान रखिएगा, आज के डिस्कशन में मैं सिर्फ क्वेश्चन सॉल्व कर रहा हूं, इसको रिवाइज या इंप्रूव नहीं करा रहा हूं, इसलिए समय आपको सिर्फ सॉल्व करने तक दे रहा हूं। देखिए ये प्रश्न तो एकदम यूपीएससी में ऐसा विकल्प दे तो आसान प्रश्न है। भूमंडलीय पवनों के संदर्भ में कौन से कथन सही नहीं है? सही नहीं है, हमें गलत स्टेटमेंट को पहचानना है। तो उत्तरी गोलार्ध में स्थल खंडों की अधिकता के कारण भूमंडलीय पवनें कुछ निश्चित अक्षांशों पर चलती है, सही नहीं है, सही नहीं है, ये गलत है। तो ये पहला जो है सही नहीं है, क्योंकि स्थल खंडों की अधिकता के कारण भूमंडलीय पवनों की तीव्रता कम हो जाती है, इंटेंसिटी इसका ये, इससे ऐसा नहीं कि किसी निश्चित अक्षांश तक ही चलती है, तो ये सही नहीं है। ये तापजन्य और गतिजन्य वायुदाब पेटियों और पृथ्वी की घूर्णन से संबंधित होती है, सही है, ये सही है। और अपतट व्यापारिक पवन से प्रभावित महासागर का तापमान अपेक्षाकृत अधिक होता है, तो अपतट पवन से प्रभावित महासागर का तापमान अपेक्षाकृत कम होता है, क्योंकि जहां अपतट पवन का प्रभाव होता है वहां अपवेलिंग होता है, अपवेलिंग के कारण जल की सतह का तापमान कम होता है। तो ये और यह सही नहीं है, तो कौन सा होगा? एक और तीन। ये प्रश्न गलत नहीं होना चाहिए था। अभी तक के क्वेश्चन में मान सकते हैं कि फैक्चुअल क्वेश्चन आपसे गलत हो जाए। वर्षण के लिए आवश्यक कारकों में करेक्ट फैक्टर्स को देखना, तो आर्द्रताग्राही नाभिक होना चाहिए। वर्षण के वर्षण के लिए आर्द्रताग्राही नाभिक होना चाहिए। शत प्रतिशत विशिष्ट आर्द्रता गलत है, आ, सापेक्ष आर्द्रता होनी चाहिए। ठीक है, वायु का आहरण होना चाहिए, अस्थायी उष्ण आयु होना चाहिए। एक, तीन और चार। अगर ये क्वेश्चन का आंसर गलत किए हैं तो सिली मिस्टेक है, ऐसा मिस्टेक नहीं होना चाहिए। मतलब इस प्रकार के क्वेश्चन अगर आपका आंसर गलत कर रहे हैं तो इसको करेक्ट करना है। अब आपको देखना है। उत्तर पश्चिमी भारत में शीतकालीन वर्षा वाताग्री वर्षा होती है, और वाताग्र की कौन सी अवस्था होती है? संरोधी अवस्था, जिसका संबंध पश्चिमी विक्षोभ से है। मालाबार तट में ग्रीष्मकालीन वर्षा होती है लौटते हुए मानसून के द्वारा। ये कब सही होता है? जब यहाँ कोरमंडल तट होता है। तो ये क्या है? गलत है। बंगाल बेसिन में ग्रीष्मकालीन वर्षा होती है, नहीं होती है? होती है। मानसून के आने के पहले जो क्षेत्रीय प्रभाव के कारण संवहनीय वर्षा होती है, उसका संबंध नॉर्वेस्टर से भी है, उसका संबंध काल बैसाखी से भी है, तो ये भी सही है। तमिलनाडु में शीतकालीन वर्षा होती है उत्तर पूर्वी मानसून के द्वारा, यह भी सही है। तो एक, तीन और कितने युग्म सही है? तीन युग्म सही है। ये भी क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए। अगर ये सब क्वेश्चन गलत हो रहा है तो इसके पीछे सिर्फ एक कारण होगा कि अभी आपने इस टॉपिक को पढ़ा ही नहीं हो। देखिए, आपके लिए आप जो, जैसे इसमें बहुत ऐसे लोग होंगे जो अभी ज्योग्राफी नहीं पढ़े होंगे, तो वो इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं, तो उससे एक बात सीखिए कि जो गलतियां पढ़ने वाले लोग कर रहे हैं वो आप नहीं कीजिए। डिसिप्लिन्ड हो जाइए, अटेंटिव हो जाइए। ज्ञान का भंडार जो है ना, ज्ञान का कुआं खोजने में नहीं लगे रहिए, ठीक है, इसके चक्कर में नहीं रहिए। जो बेसिक है कि आपको टॉपिक पढ़े रहेंगे तो क्वेश्चन सॉल्व होगा। 25 क्वेश्चन में से अगर 15-20 क्वेश्चन सॉल्व कर ले रहे हैं तो बहुत अच्छा आपका स्कोर रहेगा। वो कब? जब मिक्स रह गए तो एक टॉपिक पर है ना। अब देखिए, उष्णकटिबंधीय चक्रवात के संदर्भ में स्टेटमेंट पर विचार करना है और कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं है देखना।
यानी गलत स्टेटमेंट को खोजना है। तो चक्रवात के केंद्र से बाहर की ओर जाने पर वर्षा की मात्रा में कमी आती है। चक्रवात के केंद्र से बाहर की ओर जाने पर वर्षा की मात्रा में पहले वृद्धि फिर कमी आती है, क्योंकि चक्रवात के केंद्र में आंख में जो है, क्योंकि ट्रॉपिकल साइक्लोन पर पूछ रहा है, ठीक है, क्या चीज लिखा हुआ है, वही कि यहाँ एयर प्रेशर कहें, यहाँ से आप हिंदी में देखिए, air pressure moving away from, decrease in air pressure moving away from the centre of the cyclone, एक ही बात। अंग्रेजी भी मान लीजिए, तो केंद्र से बाहर की ओर जाने पर वायुदाब में, वायुदाब में कमी आती है। चक्रवात के केंद्र से बाहर जाने पर वायुदाब बढ़ता ही है ना, तो ऐसे में भी गलत है, वहां पर भी अंग्रेजी में भी अगर लिखा हुआ है तो ठीक है ना। चलिए कम से कम इसी बहाने अंग्रेजी में गलत हो सही तो देख रहे हैं आप लोग, तो चलिए ये स्टेटमेंट गलत है। चक्रवात के तापक्रम में क्षैतिज विभिन्नता नहीं पाई जाती, तो उष्णकटिबंधीय चक्रवात की जो उत्पत्ति होती है वो बैरोट्रॉपिक वायुमंडल में होती है, और बैरोट्रॉपिक वायुमंडल उसे कहते हैं जहां समताप और समदाब रेखाएं एक दूसरे के समानांतर होती है और क्षैतिज तल पर टेम्परेचर डिफरेंस नहीं होता है। वाताग्री चक्रवात में क्षैतिज तल पर तापमान में अंतर देखने को मिलता है। तो यह स्टेटमेंट कब सही होता है? जब ये वाताग्री चक्रवात के लिए कहा जाता है। किसके लिए कहा जा रहा है? ट्रॉपिकल, ठीक है। चक्रवात के विकास में कोरियोलिस बल अनिवार्य कारक है, क्या है, है ना? तो इसमें कौन सा सही नहीं है? एक और दो, तो ये करेक्ट होगा। अगर मान लीजिए ये क्वेश्चन, ये स्टेटमेंट को आपने करेक्ट माना होगा तो फिर सिली मिस्टेक है, सोचिए नहीं थोड़ा सा, अगर पढ़े हुए हैं तो, नहीं पढ़े तो बहुत टाइम है, परेशान नहीं होइए। जेट स्ट्रीम के संदर्भ में, जेट स्ट्रीम के संदर्भ में स्टेटमेंट में कौन से करेक्ट है ये देखना है। उत्तरी गोलार्ध में स्थल खंडों की अधिकता के कारण जेट स्ट्रीम अधिक व्यवस्थित और विकसित होती है, ये स्टेटमेंट गलत है, ठीक है। स्थल खंडों की अधिकता के कारण जेट स्ट्रीम में जो है एक प्रकार का अस्थायित्व बना रहता है। अगर यही लिखा रहता कि उत्तरी दक्षिणी स्थल खंडों की जगह यहाँ पर लिखा है दक्षिणी गोलार्ध में स्थल खंडों के अभाव के कारण या समुद्री सतह की अधिकता के कारण जेट स्ट्रीम अधिक व्यवस्थित और विकसित होती है, तो स्टेटमेंट करेक्ट होता है। तो ये स्टेटमेंट क्या है? गलत है। दक्षिणी गोलार्ध में स्थल खंडों की कमी के कारण जेट स्ट्रीम का विक्षेपण अधिक होता है, गलत है।
क्योंकि समुद्र समांगी सतह होने के कारण इसमें विक्षेपण क्या होता है, कम होता है। तो इसलिए इसमें कौन सा सही है, ना तो एक सही और ना ही दो सही है। ठीक है, अब देखिए ये प्रश्न गलत अगर होता है तो इस इसलिए मिस्टेक है, क्योंकि देखिए यह जलवायु महाद्वीप के पूर्वी भागों में पाई जाती है, तो पूर्वी भाग का मतलब हो गया इसमें जो है सहारा तुल्य नहीं होगा, भूमध्य सागरीय नहीं होगा। अब ये दो है, ठीक है। ग्रीष्म ऋतु में यहाँ की जलवायु उष्णकटिबंधीय आर्द्र जलवायु की तरह होती है, संवहनीय वर्षा होती है जो ग्रीष्मकाल में अधिक होती है। इस जलवायु में मौसम वायु दाब कटिबंध के कारण मौसम में परिवर्तन होता है। ठीक है, तो अगर देखा जाए तो ये ग्रीष्म ऋतु में यहाँ उष्णकटिबंधीय आर्द्र जलवायु की तरह होती है। स्टेटमेंट यहाँ करेक्ट क्लियर नहीं हो रहा है, यहाँ जाइएगा तो यहाँ ज़्यादा क्लियर हो जाएगा, यहाँ से यहाँ जाइएगा तो change in weather due to shifting of pressure belt. अगर यहाँ से आप आंसर पे नहीं आ रहे हैं तो यहाँ पर इसकी जगह पर अंग्रेजी में पढ़ेंगे तो change in weather due to shifting of pressure belt. तो प्रेशर बेल्ट के शिफ्ट होने से दो जलवायु प्रदेश प्रभावित होते हैं, चीन तुल्य और भूमध्य सागर। तो यहाँ पर कौन सा होगा, चीन तुल्य। ठीक है, क्योंकि भारत में अधिकांश समय जो क्या होता है, जलवायु कैसे होती है, उष्ण कटिबंधीय होती है। अब आइए स्टेटमेंट में विचार करते हुए करेक्ट स्टेटमेंट देखना है। अक्टूबर में उपोष्ण कटिबंधीय पश्चिमी जेट स्ट्रीम गंगा के मैदान में स्थापन के साथ, तो जब अक्टूबर का समय आता है, ठंड का समय आता है, तो उपोष्ण कटिबंधीय पश्चिमी जेट स्ट्रीम का जब स्थापन होता है तो उत्तर पश्चिमी भारत में उच्च वायुदाब का विकास हो जाता है, प्रतिचक्रवातीय। ये सही है, क्योंकि उपोष्ण कटिबंधीय पश्चिमी जेट स्ट्रीम की उपस्थिति में निम्न वायुदाब की जगह प्रतिचक्रवातीय दशा उत्पन्न होती है उच्च वायुदाब का, और उत्तर पश्चिमी भारत में उच्च वायुदाब के विकास के कारण गंगा के मैदान के ऊपर निम्न वायुदाब की द्रोणी का निर्माण होता है। कैसे होगा? निम्न द्रोणी का निर्माण किसी कारण होता है? तापमान के कारण होता है, प्रेशर बेल्ट के IT Z के बनने के कारण, इसका इससे कोई लिंक नहीं है। तो ये क्या होगा, इसमें ये गलत है, केवल एक सही है। तापीय विलोमता के संदर्भ में स्टेटमेंट पर अगर विचार करना है और करेक्ट स्टेटमेंट को देखना है, तो सामान्यतः अधिक ऊंचाई पर होने वाली विलोमता अधिक स्थायी होती है। तो जब अधिक ऊंचाई पर विलोमता होगा तो उसमें अस्थायी तो क्यों होगा कि अधिक ऊंचाई पर वायुमंडल में डिस्टर्बेंस कम होता है, सतह के समीप हवाएं वगैरह चलती रहती है, स्थल क्या है, स्थल खंड, स्थल का प्रभाव भी होता है। कहेंगे ये बात तो सही है। तापीय विलोमता के कारण वायुमंडल में अस्थिरता आती है, तो तापीय विलोमता के कारण वायुमंडल में अस्थायित्व आता है, क्योंकि नीचे ठंडी वायु होती है, ऊपर गर्म वायु होती है। जब नीचे सतह के समीप ठंडी वायु होगी, ऊपर गर्म वायु होगी, तो वायुमंडल में क्या रहता है, अस्थायित्व की स्थिति बनी रहती है। तो स्टेटमेंट गलत है। उच्च अक्षांशों में लंबी रात्रि होने से वहां प्रतिलोमन अधिक होता है। तापीय विलोमता के लिए उच्च अक्षांशों में यानी लंबी रातों का होना आवश्यक है, इसलिए ये स्टेटमेंट क्या है, करेक्ट। मैं सिर्फ अभी आंसर बता रहा हूँ और आंसर बता रहा हूँ, और ये दो तरह का इसमें ये आप सोच करेंगे कि चलो अगली बार जो है ना इसी को तो डिस्कस करेंगे, कुछ पता नहीं है, कुछ भी आपके लिए सरप्राइज हो सकता है। मैं क्या करूँगा ये ये पता चलेगा, ये मैं खुद भी सोचूंगा संडे के दिन, उसके बीच में डेली मुझे क्लासेस लेनी है ना, उसके बारे में सोचूंगा ना। इसलिए आपकी आपको क्या करना है, पेपर देखिए, आंसर मैं बता दे रहा हूँ, असेस कीजिए। अगर अभी आपके स्ट्रैटेजी में, प्लानिंग में ज्योग्राफी का अभी आपने ज्योग्राफी की क्लासेज नहीं की हो या नहीं पढ़े हो, तो तनाव दबाव मत लीजिए। आप बोलिए चलो पढ़ेंगे तो इन क्वेश्चंस को ध्यान में रखकर क्लास में अलर्ट रहेंगे। पहले से पढ़े हुए हैं तो एक बार देखिए कि जो क्वेश्चंस आपसे सही हो सकते तो क्यों गलत हुए, क्योंकि इसमें कोई फैक्चुअल क्वेश्चंस ऐसा नहीं है कि जिसको रट नहीं किया हो सकता है, ठीक है। और ऐसे ही यूपीएससी के द्वारा प्रश्न किए जाते हैं। तो आपने आंसर को क्या किया इसमें, पहला और तीसरा बी। स्थानीय हवाओं के संदर्भ में मिस्ट्रल के समान बोरा भी शुष्क तथा ठंडी हवा है। इस प्रकार के क्वेश्चन को क्या कीजिएगा, पहले वर्ल्ड मैप में सभी लोकल विंड्स को मार्क कीजिएगा, क्योंकि मिस्ट्रल जो है ये रोन घाटी जो है फ्रांस में जो रोन नदी अपवाहित होती है वहाँ चलने वाली वहाँ चलने वाली शुष्क ठंडी हवा है। बोरा जो है एड्रियाटिक सागर से चलने वाली ठंडी हवा है, ठीक है। और इसलिए ये स्टेटमेंट क्या है, सही है। गर्म शुष्क एवं धूल भरी हवाओं को स्पेन में लेवेची कहते हैं, तो स्पेन में लेवेची कहते हैं, स्पेन में लेवेची कहते हैं। और वहीं पर अगर जाइएगा ट्यूनीशिया, तो इसी को ट्यूनीशिया में चेली कहते हैं, इसी को आगे लीबिया में गिबली कहते हैं, इजिप्ट में खामसिन कहते हैं। तो ऐसे इसको अगर एक बार क्या कीजिएगा, मैप नहीं बनाए होंगे तो मैप बना के मार्क कर लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि ये भी सही है। सांताना चिनुक के समान गर्म और शुष्क होती है, तो कैलिफोर्निया की घाटी में सांताना चलती है, भी गर्म और शुष्क होती है। तो इसमें तीनों स्टेटमेंट करेक्ट है। ये क्वेश्चन का आंसर वही दे पाएगा जो लोकल विंड्स को ऐसे पढ़ा होगा।
ठीक है, या एकदम आज एकदम रटा होगा। कई बार लोकल इवेंट्स नहीं, कई लोग होते हैं ना अपनी मनमानी करते हैं। कोशिश तो हम लोगों का यही है कि अभी से लेकर आप समझदार लोगों के लिए इशारा ही काफ़ी होता है कि सभी जो लोग हैं, सभी आज से नहीं कई वर्षों से पढ़ाने वाले अनुभवी लोग जो है अपना समय देने के लिए पूरी तरह से तैयार हैं, ठीक है। और उसके बाद आप अपना समय हमें देने के लिए ना तैयार हो तो आपकी चाहत ही नहीं, आप चाहते ही नहीं है कि आपका सिलेक्शन हो। जो व्यक्ति चाहेगा कि उसका सिलेक्शन हो तो उसमें जब आपको गाइड करने के लिए व्यक्ति तैयार है कि ऐसे चलना है, आगे बढ़िए, तो उसमें अपना तैयारी करते हुए चलिए। जहां आपको लगे कि आप किसी सब्जेक्ट में भटक रहे हैं तो पर्सनली जाके मिलिए कंसर्न फैकल्टी से कि यहाँ पर हमें क्या करना चाहिए, समय गंवाने की बजाय। अब देखिए यहाँ पर क्वेश्चंस है, महासागरीय धाराओं को प्रभावित करते हैं। आसान प्रश्न है, क्योंकि पृथ्वी का जो रोटेशन है तो पृथ्वी की घूर्णन से कोरियोलिस बल उत्पन्न होता है और कोरियोलिस बल के कारण धाराओं की दिशा में परिवर्तन होता है, सही होगा। वायु दाब में अंतर से प्रचलित हवाएं चलती हैं, प्रचलित हवाओं के कारण प्रचलित हवाओं के कारण ड्रिफ्ट के रूप में जलधारा की उत्पत्ति होती है, ये भी सही है। महासागरीय जल के घनत्व में जो अंतर होता है, इस कारण कम घनत्व से अधिक घनत्व वाले जल की सतह की ओर जलधाराएं चलती है, ये भी सही है। पृथ्वी के परिक्रमण से मौसम में परिवर्तन होता है, मौसम में परिवर्तन से तापमान में परिवर्तन हो सकता है, लेकिन यहाँ पर जो ऑप्शन दे रहा है वह एक दो और तीन, एक दो तीन और चार देता तो शायद हमें उसे भी करेक्ट मानना पड़ता। अगर चार देता ऑप्शन में तो चौथा विकल्प इसे होता है, क्योंकि पृथ्वी की परिक्रमण के कारण जब मौसम में परिवर्तन होता है तो उत्तरी हिंद महासागर में जलधाराओं की दिशा क्या हो जाती है, परिवर्तित हो जाती है। ठीक है, अब देखिए समुद्र में लवणता अधिक होने पर उसका तापमान हिमांक के नीचे देर से पहुंचता है। तो देखिए फ्रीजिंग पॉइंट का, फ्रीजिंग पॉइंट जो है उसका सैलिनिटी से इन्वर्स रिलेशन होता है। जैसे जैसे सैलिनिटी बढ़ती जाएगी या किसी पानी में इस तरह के सॉल्ट वगैरह को मिलाइएगा तो उसे मिलाने का मतलब उसे हम जल्दी पिघला सकते हैं, क्योंकि उसे जमने में, जमने के लिए जो है जैसे सैलिनिटी बढ़ रहा है तो फ्रीजिंग पॉइंट कम होता जा रहा है, तो उसको जमाने के लिए हमें क्या चाहिए, और टेम्परेचर को घटाना पड़ेगा। ठीक है, तो जब सैलिनिटी बढ़ती जाएगी, सैलिनिटी बढ़ती जाएगी तो हिमांक जो है देरी से पहुंचेगा ना, उस पदार्थ के जमने का समय, जम, जमने में समय लगेगा। तो स्टेटमेंट सही है। लवणता अधिक होने पर वाष्पीकरण कम होता है, तो रेट ऑफ इवेपोरेशन का सैलिनिटी से इन्वर्स रिलेशन होता है। जित, जितना पानी खारा होगा उसके द्वारा हीट को एब्जॉर्ब करने की कैपेसिटी उतनी ही बढ़ जाएगी, उतना ही उसके वाष्पीकृत होने की संभावना कम होगी, ये भी सही है। लवणता अधिक होने पर घनत्व में वृद्धि होती है, ये भी सही है। जब लवणता जो है घनत्व में कमी आती है। लवणता अधिक होने पर वाष्पीकरण कम होता है, ठीक है ना। अब यहाँ पर क्वेश्चन है, लवणता अधिक होने पर घनत्व में वृद्धि होती है, ठीक है ना। अब यहाँ ऑप्शन में दिया हुआ है एक और तीन। अब लवणता अधिक होने पर वाष्पीकरण कम होता है, ठीक है, लवणता अधिक होने पर रेट ऑफ इवेपोरेशन कम होगा, और लवणता अधिक होने पर सेल फ्रीजिंग पॉइंट क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, यानी फ्रीजिंग पॉइंट उसका और कम होगा। तो यहाँ लिख रहे हैं हिमांग नीचे देरी से पहुंचता है। तो अब बताइए इस तीनों में आप ऑप्शन सेलेक्ट करना है, तीनों तो स्टेटमेंट करेक्ट है। तो देखिए बी होगा, लवणता ए, क्योंकि यहाँ पर अगर ओवरऑल ऑप्शन कहा जाएगा तो लवणता अधिक होने पर घनत्व में वृद्धि हो रही है, ठीक है, लवणता अधिक होने पर तो सॉल्ट की मात्रा बढ़ेगी तो डेंसिटी बढ़ जाएगा। तो यहाँ सही करेक्ट ऑप्शन होता है जब एक दो और दो को तो हटा नहीं सकते, ठीक है, तीन भी एक ऑप्शन है, तो इसमें ये दोनों ही सही हो सकता है। सही विकल्प क्या होता है, एक दो और तीन। तो इसके ऑप्शन को आप मान कर चलिए। अब यहाँ देखिए, प्रवाल में उष्णकटिबंधीय सदाबहार वनों की अपेक्षा अधिक विविधता पाई जाती है, सही है, क्योंकि जहाँ प्रवाल मिलते हैं इन्हें समुद्री वर्षा वन भी कहते हैं। जहाँ प्रवाल होते हैं वहाँ पर पादप प्लवक से लेकर जंतु प्लवक से लेकर छोटी बड़ी मछलियों से लेकर कई प्रकार के स्पीशीज मिलते हैं, इसलिए यहाँ डाइवर्सिटी सदाबहार वर्षा वनों से अधिक होती है। प्रवाल भीतों का अधिक विकास प्रशांत महासागर तथा हिंद महासागर में हुआ है, तो क्या है, सही है, क्योंकि प्रशांत महासागर, प्रशांत महासागर में देखिए, प्रशांत महासागर में कोरल ट्रायंगल है, प्रशांत महासागर में ही जो है ग्रेट बैरियर रीफ है, हिंद महासागर में इतने सारे कोरल रीफ हैं, तो इसको कहेंगे ये भी सही है। इसके लिए ध्यान रखिएगा, डिस्ट्रीब्यूशन, कोरल रीफ का डिस्ट्रीब्यूशन मैप समझना होगा। महासागरों एवं समुद्रों में प्रवाल भीतियों का विकास सभी स्थान पर समान रूप से हुआ है, तो ये ये तो एकदम गलत है, तो ऐसे ही हटा दीजिए। मान लीजिए दोनों नहीं भी जान रहे हैं, ये तो इसमें कोई सोचना ही नहीं है कि प्रवाल भित्तियों का विकास समान रूप से कैसे हो, किसी भी जीव का विकास समान रूप से नहीं होगा, तो कहेंगे जब तीन गलत है तो एक और। तो हमें नहीं लगता है कि ये प्रश्न गलत हुए होंगे आप लोगों से, नहीं हुए ना? बोलने पर मत जाइए बाकी लोगों के, बहुत लोगों के क्वेश्चंस को मैंने देखा है कि निम्नलिखित में कौन सी घटना तूफान से संबंधित स्टॉर्म से नहीं है? नॉट रिलेटेड विथ स्टॉर्म। तो वायुमंडल में जब अस्थिरता होती है तो स्टॉर्म, ट्रॉपिकल स्टॉर्म बनता है, क्योंकि वायुमंडल में अस्थिर निम्न वायुदाब का विकास होता है, वायुमंडल में वायु का आरोहण होता है, वायुमंडल में जब डिस्टर्बेंस होता है तो कहते हैं कि स्टॉर्म आ गया। तो ट्रॉपिकल स्टॉर्म का संबंध वायुमंडलीय अस्थिरता से। बाह्य अंतरिक्ष में उत्पन्न होने वाली हेलोइन, हेलोइन को सोलर स्टॉर्म भी कहते हैं। स्पेस में, स्पेस में जब सौर विकिरण की इंटेंसिटी बढ़ती है, जब सन स्पॉट हाइड्रोजन का हीलियम में तेजी से परिवर्तन होता है, सूर्य को आने वाले जो है जो विकिरण होते हैं उनकी इंटेंसिटी बढ़ने लगती है, और उस प्रकार के जो सोलर स्टॉर्म जो होते हैं जब वो कहाँ जाते हैं, क्षोभ मंडल में प्रवेश करते हैं, तब उन्हें हेलोइन स्टॉर्म कहते हैं। तो हेलोइन स्टॉर्म स्पेस स्टॉर्म है। जो सौर सोलर स्टॉर्म है जिसके जिस जिसको कह सकते हैं जो मैग्नेटोस्फीयर है, जो कहाँ पर वैन एलन बेल्ट है, वो सौर विकिरण को सतह पर आने से रोक देता है। तो कई बार सोलर स्टॉर्म तो बन जाता है लेकिन वो हेलोइन में कन्वर्ट नहीं होता है। ठीक है। भारत मौसम विज्ञान के अनुसार 20 से 30 वर्ग किलोमीटर के एक छोटे क्षेत्र में एक दिन में 100 मिलीमीटर से अधिक वर्षा, इसका स्टॉर्म से संबंध नहीं है, जबकि अंतरिक्ष मौसम परिघटना भी है। सोलर स्टॉर्म जिसको जियोमैग्नेटिक स्टॉर्म भी कहते हैं, सोलर स्टॉर्म को जियोमैग्नेटिक स्टॉर्म भी कहते हैं। अभी सिर्फ आंसर पर ध्यान दीजिए, आप लोग मान लेते हैं ना कि अच्छा ये हो गया है, कि फैक्ट मिल गया। चलिए आ जाइए यहाँ पर स्टेटमेंट में कौन कौन से करेक्ट हैं। ये टॉपिक वेदरिंग से संबंधित है। अपक्षय ऐसे प्रक्रमों का समूह है जिसके द्वारा पृष्ठीय एवं स्थलीय चट्टानें विघटित होती है, सरफेस और टेरेस्ट्रियल। तो ध्यान रखिएगा, सतह अपक्षयन से वेदरिंग जो होता है उससे सतह पर जो चट्टान होते हैं, मौसम का प्रभाव अंदर की परतों में नहीं पड़ता है। तो अगर वेदरिंग की बात करेंगे तो वेदरिंग से जो चट्टान में विघटन होता है वो स्थल पृष्ठीय में, पृष्ठीय में होता है, स्थलीय नहीं होता है। यहाँ लिखा हुआ है ना सरफेस, तो मौसम में परिवर्तन के कारण सतह पे चट्टान का विघटन और वियोजन होता है, आंतरिक भाग में अंदर की परतों में नहीं होता है। ये स्टेटमेंट क्या है? गलत है। ये स्टेटमेंट कब सही होता है? जब यहाँ स्थलीय नहीं होता। इसलिए इसमें से ये हटा दीजिए, ये हटा दीजिए, ये हटा दीजिए।
ये प्रश्न जो है, ये प्रश्न यूपीएससी के द्वारा ही पूछा गया, उसके द्वारा ही दिया गया जवाब है, ठीक है ना। यूपीएससी के द्वारा पूछे गया प्रश्न है, लेकिन अब कौन से कहाँ पूछा गया ये तो अलग अपनी जगह पर है। Extreme dryness reduces most of the weathering to a minimum. जब बहुत अधिक ड्राई वेदर होता है तो वहाँ पर केमिकल वेदरिंग नहीं होगा, और फिजिकल वेदरिंग होने के लिए भी केमिकल वेदरिंग होना आवश्यक है। तो यहाँ पर आपको मौका दे रहे हैं कि आप किसके बारे में पढ़िएगा पहले, वेदरिंग। और अगर ये स्टेटमेंट, ये इस स्टेटमेंट से क्या समझे कि किसी भी क्षेत्र में अगर मौसम में परिवर्तन हो रहा है तो फंडामेंटली भी अगर आप क्लियर रहेंगे तो अपक्षयन का संबंध भौतिक और रासायनिक परिवर्तन से है। तो जहां रासायनिक परिवर्तन नहीं होगा वहां भौतिक परिवर्तन का दर कम होगा, और जहां भौतिक परिवर्तन नहीं होगा वहां रासायनिक परिवर्तन का दर कम होगा। क्या समझे कि यदि वेदरिंग चट्टानी संरचना में विघटन और वियोजन भौतिक एवं रासायनिक परिवर्तन से संबंधित एक प्रोसेस है, तो किसी भी क्षेत्र में दोनों में से एक को इनिशिएट करना आवश्यक है, दोनों का होना आवश्यक है। दोनों में से किसी एक का प्रभाव अधिक हो सकता है, दूसरे का प्रभाव कम हो सकता है। तो यहाँ क्या कह रहा है कि extreme dryness reduces most of the weathering to a minimum. तो क्यों? क्योंकि यहाँ केमिकल वेदरिंग नहीं होगा। यहाँ कह रहा है भौतिक अपक्षयन को अधिक शुष्क एवं शीतल जलवायु में प्रधानता होती है। तो फिजिकल वेदरिंग का मतलब क्या है कि जहां बर्फ जमेगा पिघलेगा, फैलाव संकुचन होगा। जहां शुष्क वातावरण होगा वहां फैलाव संकुचन होगा। मरुस्थलीय क्षेत्र में वहां पर फिजिकल वेदरिंग का दर क्या होगा? अधिक होगा। विषुवत रेखीय वर्षा वन वाले जलवायु में अधिकतम चट्टानों का अपक्षयन धीमी गति से होता है, क्योंकि यहाँ पर आर्द्रता बहुत अधिक है, केमिकल वेदरिंग बहुत होता है, फिजिकल वेदरिंग का दर नगण्य होता है। ठीक है, तो इसको एक बार देखते हुए तो एक एकदम शॉर्ट में कहा जाए तो एक कॉन्सेप्ट क्या बना लेंगे कि यदि वेदरिंग का संबंध भौतिक और रासायनिक परिवर्तन से है तो किसी भी क्षेत्र में वेदरिंग होने के लिए इनिशिएट अगर भौतिक परिवर्तन कर रहा है तो वहां रेट किसका अधिक होगा? रासायनिक परिवर्तन का। वह क्षेत्र कैसा होगा? ट्रॉपिकल ह्यूमिड रीजन हो सकता है। और अगर इनिशिएट कौन कर रहा है, फिजिकल प्रोसेस की बात करें तो अगर इनिशिएट रासायनिक परिवर्तन कर रहा है तो भौतिक परिवर्तन होगा। और दूसरी तरफ क्या है कि जहां पर रासायनिक परिवर्तन का दर की जगह कौन सा दर अधिक है, भौतिक परिवर्तन का, उस जगह पर केमिकल रेट रिएक्शन होना आवश्यक है। तो मैं अभी आपको हिंट केवल दे रहा हूं और मैं आपसे एक्सपेक्ट करूंगा कि जैसे एक बार मैं जो मेरी अपनी योजना जो मैं आपके सामने रख रहा हूं कि पहले आप प्लानिंग के अकॉर्डिंग आगे बढ़िए, और क्वेश्चन सॉल्व करते जाइए, फिर अपने जाइए रिवीजन कीजिए, इम्प्रूव कीजिए, और लास्ट में अंततः जो सेलेक्टेड टॉपिक होंगे जिसमें आपकी उलझनें अधिक होंगी, जो आप बोलेंगे ये उलझ जा रहे हैं इसमें कैसे होगा, तो उस पर फिर एक्स्ट्रा आपको डिस्कशन के लिए बुलाकर बोलूँगा देखिए ये सब टॉपिक है ना, इन पर आप अलग से कार्य कर लीजिएगा, ठीक है ना। तो उनमें ऐसे टॉपिक को आप देख सकते हैं। आप देखिए कौन सा सही है, तो ये तो पढ़े होंगे, सही भी हुआ होगा आपसे ये क्वेश्चन, बहुत कॉमन है। बम साइक्लोन का निर्माण सामान्यतः सर्दियों में होता है, अभी न्यूज में आया था। जब मध्य अक्षांशीय क्षेत्र में एकाएक क्या हो जाता है, लो प्रेशर डेवलप होता है, तूफान आने लगता है, तो कहते हैं बॉम्ब साइक्लोन आ गया, और जबकि हरिकेन की उत्पत्ति गर्मियों में होती है। तो ये स्टेटमेंट करेक्ट है। बॉम्ब साइक्लोन की उत्पत्ति के समय वायुदाब में मंद गति से कम से कम चौबीस ट्वेंटी फोर मिलीबार तक कमी आती है, तो स्टेटमेंट सही है कि गलत है? गलत है, क्योंकि साइक्लोन जब बनता है तो वायुदाब में तेजी से, तो मंद गति से नहीं बल्कि तीव्र गति से कमी आती, इसलिए स्टेटमेंट कब करेक्ट होता, जब बॉम्ब्स यहाँ पर लिखा रहता है तीव्र गति से कम से कम 24 मिलीबार की कमी आती है। तो मध्य अक्षांशीय क्षेत्रों में जब कम समय में 24 घंटे के अंदर ही 24 मिलीबार तक वायुदाब कम हो जाता है तेजी से, और उससे तूफान अगर आते हैं तो उस प्रकार के साइक्लोनिक कंडीशन को ही बॉम्ब साइक्लोन का नाम दिया गया। तो इसमें पहला जो है करेक्ट है, दूसरा इनकरेक्ट है। यह आसान प्रश्न है। इस प्रश्न में को, कोमल लकड़ी के विश्व के सर्वाधिक समृद्ध स्रोत है, तो मुलायम लकड़ियों के वृक्ष शंकुधारी होंगे। यहाँ पर सदाबहार कोणधारी वृक्ष अगले स्टेट में दे रहा है पाइन फर, इसके अंदर कनाडा स्वीडन ये आते हैं, तो क्या होगा, टैगा। तो जलवायु प्रदेश, प्राकृतिक वनस्पति प्रदेश, मृदा प्रदेश, सबको मिलाकर एक टॉपिक बढ़ना है बायोम, उससे संबंधित है। वायुमंडल में प्रकाश के प्रकिरण के कारण सनराइज और सनसेट होने के समय सूर्य लाल दिखाई देता है। स्कैटरिंग होने के बाद जो रेज डिफ्यूज करके सतह पर आती है उससे क्या होता है, सन सन जो है रेड और अब आप यहाँ दोनों है, ये स्टेटमेंट किताब स्कैटरिंग स्कैटरिंग भी होता है और साथ में डिफ्यूजन भी होता है, ठीक है। अब इसमें कह रहा है कौन कौन सा सही नहीं है, तो सही नहीं है तो ये सही है ना। अब बताइए, मेघाच्छादन बहुत कम पाए जाने के कारण धरातल पर सबसे अधिक सूर्यताप उपोष्णकटिबंधीय मरुस्थलों पर प्राप्त होता है।
जहां पर आसमान साफ होते हैं वहां पर सूर्य ताप अधिक प्राप्त होगा ना, क्योंकि जहां आसमान साफ होंगे वहां सतह को सौर ऊर्जा की प्राप्ति अधिक होगी। तो ये भी सही। और तो क्या कहेंगे, कौन सा सही नहीं है? ना तो एक ना ही दो। देखिए ताप व्युत्क्रम के संदर्भ में कौन सा स्टेटमेंट सही है? तापीय विलोमता के संदर्भ में ऊंचाई में वृद्धि के साथ तापमान में कमी आती है, सही है। उल्टा हो गया ना, ऊंचाई में वृद्धि के साथ तापमान में कमी की जगह वृद्धि होती है। तापीय विलोमता की बात कर रहा है ना, तो तापीय विलोमता में ऊंचाई में वृद्धि के साथ तापमान में कमी की जगह वृद्धि होती है। तो स्टेटमेंट क्या है? गलत है। ध्रुवीय क्षेत्रों में वर्ष भर तापमान व्युत्क्रम होना सामान्य है, सही है। तो इसमें कौन सा सही है? केवल दो। उपयुक्त में से एवलांस के लिए, तो एवलांस अगर हो रहा है तो लैंडस्लाइड होगा, तो लैंडस्लाइड का है भूकंप आएगा तो लैंडस्लाइड होगा, भूकंप आने पर लैंडस्लाइड हो जाएगा ना, भारी वर्षा होगी तो लैंडस्लाइड होगा, स्नोफॉल होगा तो लैंडस्लाइड होगा, सुनामी आएगा तो लैंडस्लाइड होगा। तो इसमें से क्या होगा? चारों सही। अब जिसने सुनामी को इसमें से बाहर किया होगा तो वो दिमाग लगा दिया होगा, क्योंकि सुनामी जो है तटीय क्षेत्र है, जितने भी आर्कटिक और अंटार्कटिका के उच्च अक्षांश के क्षेत्र हैं, वहाँ तट के पास भी बर्फ जमे रहते हैं, वहाँ पर भी डिस्टर्बेंस होगा तो ठीक है एवलांस हो सकता है। मानसून कब सामान्य माना जाता है? तो यहाँ पर लॉन्ग पीरियड एवरेज रेनफॉल है, लॉन्ग एवरेज रेनफॉल की, तो कौन सा होगा? जब एलपीए के 96 और वन एक सौ चार प्रतिशत के बीच वर्षा होती है। तो देखिए मौसम विभाग ने ये कहा कि लॉन्ग पीरियड एवरेज रेनफॉल जो है, ठीक है, ये इसमें देखा गया कि 87 यानी 88, 87 सेंटीमीटर और 86 सेंटीमीटर लास्ट थ्री इयर्स के जो वर्षा को देखा गया एवरेज वो इतना देखा गया, और उसमें कहा गया कि एलपीए प्लस माइनस दस प्रतिशत तक होना चाहिए वेरिएशन। तो लंबे समय तक, लंबी अवधि तक भारत में होने वाली मानसूनी वर्षा के औसत के आधार पर मौसम विभाग यह निर्धारित करता है कि नॉर्मल मानसून है कि एडवर्स है। तो जब 10% का वेरिएशन होता है, ठीक है, और वह वेरिएशन जो है अगर देखा जाए तो उस वेरिएशन के आधार पर क्या कहा गया, यहाँ 96 से 104% जो लिखा हुआ है, तो इतने के बीच में वेरिएशन हो रहा है, मतलब जितना जितनी बारिश होनी चाहिए उससे क्या है, यहाँ पर 4% ज़्यादा है या 4%, तो कैसा हो गया, सामान्य होता है। जब जून सितंबर के बीच में वर्षा अधिक होती है तो कहेंगे इसका कोई मतलब नहीं है सामान्य से। जब दीर्घ अवधि औसत वर्षा लगभग 100 सेंटीमीटर होती है, कोई मतलब नहीं। जब वर्षा की परिवर्तनशीलता 15-30% के बीच में होती है, इसका सामान्य से कोई मतलब नहीं है। तो यहाँ पर एक टॉपिक क्या है, लॉन्ग पीरियड एवरेज रेनफॉल, और उसके लिए वो जोनल, ये ध्यान रखिएगा कि भारत के लिए नहीं, भारत के अलग अलग क्षेत्रों के लिए भी इस प्रकार के रेनफॉल की गणना की जाती है। तो देखिए ये जो आपके आज का जो डिस्कशन था उसमें दो बातें जो मुझे आपको मैसेज देना था, आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस को बार बार देखते रहिए। जब तक आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन को नहीं देखेंगे, ये नहीं कि एक बार सॉल्व कर लिए, उससे आपको पता रहेगा कि हम किस प्रकार से यूपीएससी क्वेश्चन फ्रेम करती है और किस प्रकार के टॉपिक को महत्व देती है। दूसरा इंपॉर्टेंट पार्ट क्या है कि क्वेश्चन अगर पहली बार देख रहे हैं तो उसको सॉल्व कीजिए। अगर सॉल्व करने का मूड नहीं है तो क्वेश्चन पेपर बंद कर दीजिए, बोले बाद में सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन पेपर को सॉल्व कर लिए तो अलग से समय निकालिए और समय निकाल के एक ही क्वेश्चन लीजिए और उस क्वेश्चन के बेसिस पर अपना रिवीजन कीजिए और अपने आप को इम्प्रूव कीजिए, लेकिन उसमें 10-15 मिनट से ज़्यादा समय मत दीजिए। नेक्स्ट जो आपको प्रोग्राम दिया गया उसमें टॉपिक दिया गया है, इस एक वीक के अंदर में आपको इन्वायरमेंट की तैयारी नहीं करनी है, जो भी आपने इन्वायरमेंट पढ़ा है उसको रिवाइज कर लीजिए। तैयारी शुरू कीजिए Physical Geography की, प्रिपरेशन को बिगिन कीजिए Physical Geography का। जब नेक्स्ट संडे को आपका इन्वायरमेंट डिस्कस कर लेंगे तो फिजिकल और इन्वायरमेंट का जो पार्ट है उसको साथ में लेकर आप कैसे चलेंगे उसकी फिर आप योजना बनाएंगे, फिर आगे बढ़ेंगे, ठीक है ना। तो चलिए, धन्यवाद।